जय हिंद दोस्तों, मैं संदीप चौधरी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार rojgar with ankit में। कैसे हैं आप सभी? सभी के लिए गुड इवनिंग, शुभ संध्या, राम राम। और मेरे जितने भी छोटे बड़े बहन भाई हैं वो सभी एक बार जल्दी जल्दी क्लास में आ जाएंगे। आलोक यादव, सुमित मौर्य, कवेश, नीलम, आशी, विकास, प्रिया चौधरी, महादेव का छोरा, संदीप, बहुत शानदार, बहुत शानदार। एक बार जल्दी से सभी लोग आ जाएंगे। Good evening, good evening, good evening. Sakshi, Shivani, Sarvesh, Sandeep, Harshit, Rakhi, Manoj, Sumit, Satyam, Shivam, आ, बहुत स्पीड से आपके नाम जा रहे हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। पूजा, सुमन, विनय, राहुल, मोहन, मैथलवार, खुशबू, प्रवीण, गौरव, बहुत बढ़िया। अर्जुन, बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत। सचिन, अनीता, अमित, नीरज, हिमांशु, सागर, सुमित जिद्दी जाट, मनोज शर्मा, विकास, बहुत बढ़िया। सभी के लिए एक जब जबरदस्त तरीके से मैं बता दूं कि भाई आज की क्लास बहुत शानदार होने वाली है। एक बार सभी लोग, ये गलत बात है, लाइक के साथ एंट्री करेंगे। जितने भी लोगों ने अब तक लाइक नहीं किया है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अब तक लाइक ही नहीं किया है। कोई दोस्तों एक गंदी बात है, बहुत गलत बात है। एक बार जल्दी से लाइक की संख्या 200 के पार पहुंचाएंगे, फिर आज की क्लास के पहले क्वेश्चन पे चलूंगा, फिर आज की क्लास के पहले क्वेश्चन पे हम चलेंगे। ठीक है भाई, चलो बहुत बढ़िया। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलो अब जितने लोगों के मैं नाम नहीं ले पाया वो दिल पर मत लिया करो, क्योंकि आपके नाम स्पीड से जाते हैं, मुझे दिख जाता है तो मैं पढ़ लेता हूं, लेकिन आप सबकी, आप सबकी जो इज्जत है ना वो मेरे दिल में सबके लिए बराबर है। एक भी ऐसा नहीं है जिसके लिए थोड़ी सी अप डाउन हो। सब मेरे लिए मेरे छोटे बड़े बहन भाई हैं, सबकी इज्जत इस दिल में बहुत बहुत ज्यादा है। और आप लोगों को इस बार वर्दी दिलाना rojgar with ankit, कितनी भी मेहनत करनी पड़ जाए हम सबको, हमारा पूरा परिवार आप लोगों के लिए पूरी जी जान लगा देगा, जिससे कि चाहे कोई भी अध्यापक हो हमारे परिवार के, पूरी कोशिश कर देंगे जिससे कि आपके माता पिता का सपना साकार हो जाए। चलो भाई, तो पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। जैसे कि आज देख सकते हैं आज पार्ट तीन है। पूरी कोशिश है कि आज मैं इसे समाप्त कर दूंगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगले प्रश्न यानी कि ए, मुझे ये बताओ, सबसे पहले ये क्वेश्चन तो मैं पढ़ा चुका हूं कि साढ़े सात बजे दोनों सुइयों के बीच कितने अंश का कोण बनेगा, जल्दी से बता दो। अगर ध्यान से देखो, अगर इस प्रश्न को हम कर सकते हैं तो मैंने कहा मेरे पास एक इक्वेशन होती है, और मेरे पास इक्वेशन क्या होती है जल्दी से बता दो, मेरे पास क्या इक्वेशन होती है।
मेरे पास जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है? मेरे पास जो इक्वेशन होती है वो इक्वेशन होती है 60 h difference 11 m upon two. जल्दी से इसका मान रख के मुझे आंसर बताएंगे। बहुत शानदार तरीके से सभी लोग आंसर कर रहे होंगे, मुझे विश्वास है बिल्कुल सही। ये एक सवाल मैंने क्यों पूछा है, क्योंकि क्योंकि सीधी सी बात है कि यहां से ही मुझे अगले सवाल पर आप लोगों को ले जाकर चलना है। ठीक है, देखो मैंने कहा इसकी वैल्यू क्या है, 60 h difference 11 m upon two, यही तो है बच्चे। अब मुझे ये बताओ कि 60 h यानी 60 में कितने की गुणा करूंगा, h का मतलब कितना है, 7 है। तो मैंने 60 में 7 की गुणा कर दी क्योंकि यहां पर h की वैल्यू 7 है और m की वैल्यू 30 है। बोलो क्लियर है ना? और मैंने यहां पर डिफरेंस निकाला, 11 में कितने की गुणा कर दी, 30 की गुणा कर दी और भाग कितने से, 2 से भाग दे दिया। जब मैं 60 में 7 की गुणा करूंगा तो मुझे 420 प्राप्त होगा, 11 में 30 की गुणा करूंगा तो 330 प्राप्त होगा, और जब मैं 2 से भाग दूंगा तो मुझे ये बताओ 420 और 330 इन दोनों को अंतर कितना है, इन दोनों को अंतर है भैया 90 को, और 90 बटे 2 करेंगे तो कितना आएगा, 45 आएगा, और 45 ही मेरे इस प्रश्न का आंसर है। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं लगभग सबने सही दिया है, सबने सही दिया है, किसी ने भी गलत नहीं दिया है। 45 इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं और ये प्रश्न उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। हालांकि ये तो मैंने पहली क्लास में ही टाइप करा दी थी एंगल वाली, लेकिन फिर भी मुझे ये कराना जरूरी था क्योंकि रिपीटेशन बहुत जरूरी होती है इन सवालों की। देखो ध्यान से, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे अगले प्रश्न पर, अगले प्रश्न। अच्छा एक और बात मैं आपको बता दूं, मैं आपको प्रश्नों के ऑप्शन नहीं दूंगा, बात क्लियर है, पहले ही बता देता हूं, मैं आपको प्रश्नों के ऑप्शन नहीं दूंगा क्योंकि पता है मैं आपको ऑप्शन क्यों नहीं देना चाहता। ऑप्शन से क्या होता है, मानकर चलो हमने तुक्का लगाया और हमारा तुक्का सही हो गया तो हमारे अंदर एक पता नहीं अजीब सा अपने आप ही ये सोच हो जाती है, यार मेरा तो सही है वो, भाई मैंने तो सही कर दिया, लेकिन भगवान तो जाने तुमने तुक्का मारो है, बताओ तुम्हारा दिल भी बात जाने तुम तुक्का मार रहे हो, लेकिन फिर भी हमारे अंदर ये घमंड सा हो जाता है मेरा सही है, मेरा आंसर बिल्कुल सही है, लेकिन पेपर में जरूरी नहीं तुक्का सही हो जाए। तो मैं ये चाहता हूं हम लोग बिना हम लोग बिना शिकार दे के ही बाण चलाएंगे और शिकार एकदम सही निशाने पर लगाएंगे। क्लियर है? तो कोई भी तुक्का नहीं मारे, बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलता हूं। आज की क्लास का अगला सवाल ये रहा प्यारे बच्चे, 7 और 8 के बीच 45 डिग्री का कोण कब बनेगा?
कह रहा है सात और आठ बजे के बीच 45 डिग्री का कोण कब बनेगा। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, अब मेरी बात ध्यान से सुनना। अभी मैंने जब पिछला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बेहद इंपॉर्टेंट है, अब कॉपी पेन रोक देना, अब कॉपी पेन रोक देना। जब मैंने पिछली बार किया था तो पिछली बार जब मैंने किया था तो साढ़े सात बजे कितने डिग्री का कोण बना था, 45 डिग्री का कोण बना था। लेकिन इस बार कह रहा है कि सात और आठ के बीच 45 डिग्री का कोण कब बनेगा, तो या को मतलब यह है कि आंसर साढ़े सात ही तो आवेगा, साढ़े सात ही आंसर आवेगा, कोई भी फर्क ना पड़े, बिल्कुल साढ़े सात आएगा। लेकिन यार ये थोड़ी पता है कि साढ़े सात कैसे आई, ये बात तो हमने पिछले सवाल में से नकल मार के बता दी, साढ़े सात आएगा। लेकिन हम इसे तरीके से कैसे करें, क्योंकि इससे रिलेटेड बाकी सवाल कर पाए। सबसे पहली बात, सात और आठ के बीच में 45 डिग्री का कोण बच्चे दो बार बनेगा। कितनी बार बनेगा? दो बार बनेगा, क्योंकि कल मैंने एक पॉइंट लिखवाया था, कोई भी कोण प्रत्येक घंटे में दो बार बनता है, जबकि जीरो डिग्री और 180 डिग्री दो ऐसे विशेष कोण होते हैं जो कि एक घंटे में एक बार बनते हैं। वो मैंने कल चर्चा भी की थी कि क्यों ऐसा होता है, वो लोग क्लियर है, जिन्होंने कल की क्लास नहीं देखी एक बार देख लेना। सात और आठ के बीच 45 डिग्री का कोण कब बनेगा? देखो भाई दो बार बनेगा। कैसे सवाल का आंसर करते हैं इसका ना हल्का सा बच्चे, इसका हल्का सा लंबा लॉजिक हो सकता है, इसको समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि बाद में आप लोग ये कह सकते हो कि भैया इसको थोड़ा सा आपने लंबा करा दिया है, लेकिन पता है लंबा कुछ नहीं है, अगर आप लोग समझ गए तो बहुत आसान है, बहुत आसान है अगर आप लोग समझ गए तो। अब मेरी कोशिश है ढंग से समझाना और आपकी कोशिश है ढंग से समझना। ध्यान से देखो, ध्यान से देखना, जब भी आपसे एंगल पूछे, जब भी आपसे एंगल पूछे जीरो डिग्री और 180 डिग्री की तो मैंने डायरेक्ट ट्रिक बता दी थी, राम राम भाई युवा योद्धा डिफेंस, तो मैंने कहा कि इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए हमारे पास एक इक्वेशन होती है दो बटे ग्यारह और ब्रैकेट में लिखते हैं A one plus minus A two. बात को ध्यान से समझना बच्चे, ये वैल्यू क्या है और कैसे इसकी जरूरत पड़ती है। मैं दोबारा से बता दूं, मैंने लिखा दो बटे ग्यारह है और ब्रैकेट में A one plus minus A two. सारी बातें बताऊंगा कि ये क्या है, हमको आना चाहिए। देखो ध्यान से, दो बटे ग्यारह तो एक नंबर है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दो बटे ग्यारह नंबर है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सर ए वन क्या है, ए वन बताइए। क्या हम लोग ये कहें कि ए वन सात है और ए टू आठ है? क्या मैं ये बोलूं ए वन सात है और ए टू आठ है? ना, हम ऐसे नहीं बोल सकते। हम ये बोलेंगे ए वन का मान बच्चे हमेशा ध्यान रखियो, ए वन का मान होगा प्रथम समय में तीस की गुणा। ए वन का मान कितना होगा प्रथम समय में कितने की गुणा, तीस की गुणा, यानी जो भी पहले वाला समय ना उसमें तीस की गुणा कर दो, ए वन प्राप्त हो जाएगा। और पहले वाला समय कौन है, सात है, तो प्रथम समय तीस की गुणा कर दो, ए वन प्राप्त हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ए टू क्या है बच्चे, ए टू होता है हमारे पास दिया हुआ कोण, जो भी सवाल के अंदर दिया हुआ है वही हमारा ए टू होता है, अर्थात ए टू होता है गिवन एंगल, दिया हुआ कोण। बोलो भाई बात क्लियर है? बहुत ध्यान से समझिए बालक, बहुत ध्यान से। अब यह इस बात दिमाग में आती है कि ये पहली बार पहली बार और लास्ट, ये जो प्लस है और ये माइनस है, ये क्या है? सर आपका पढ़ाया हुआ सब पेपर में मिलता है। हाँ तो मैं पढ़ाता ही किस लिए हूं? अगर पेपर में ना मिले मेरा पढ़ाया तो फिर उसके बाद अगर पेपर में पढ़ाया हुआ ना मिले तो फिर पढ़ाने का फायदा क्या है, ये बताओ भाई। पेपर में ही तो मिलना चाहिए, असली खेल तो वही है। अगर पढ़ाया हुआ पेपर में ना फंसे तो फिर पढ़ाने से क्या फायदा है। बच्चा कह रहा है सर पढ़ाया हुआ पेपर में आया, बेटे पढ़ाया हुआ आना ही तो चाहिए, यही तो मैं चाहता हूं। अब ध्यान से देखो, तो जब ये प्लस माइनस है ना, ध्यान रखना, जब भी आपको सात और आठ के बीच 45 डिग्री का कोण पहली बार वाला निकालना पड़े, पहली बार वाला, तो पहली बार वाले के लिए, पहली बार वाले के लिए हमेशा ध्यान रखना माइनस करते हैं, पहली बार वाले के लिए माइनस करते हैं और दूसरी बार वाले के लिए प्लस करते हैं। बच्चे दूसरी बार वाले के लिए क्या करते हैं, प्लस करते हैं। ये बात ध्यान रखने लायक है। बोलो क्लियर है? पहली बार वाले के लिए माइनस और दूसरी बार वाले के लिए प्लस करते हैं। यहां तक सौरभ सिंह बिल्कुल कवर हो रहा होगा। अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुनो। जब मैं इस क्वेश्चन के अंदर ए वन की वैल्यू निकालूंगा तो ए वन कह रहा है प्रथम समय में तीस की गुणा, तो ये बताओ इस सवाल में ए वन की वैल्यू कितनी आएगी? तुम बोलोगे भैया प्रथम समय सात है और सात में जब मैं तीस की गुणा कर दूंगा तो मुझे दो सौ दस प्राप्त होगा। बच्चे दो सौ दस ए वन की वैल्यू आ गई, बोलो क्लियर है? तो ए वन की वैल्यू दो सौ दस आ गई। ए टू की वैल्यू कैसे निकालेंगे? मैंने कहा था ए टू की वैल्यू होती है दिया हुआ कोण, कितना दे रखा है भाई ए टू बराबर दिया हुआ कोण, सवाल के अंदर देखिए लाइन में कोण कितना दे रखा है भैया पैंतालीस डिग्री दे रखो है, भैया पैंतालीस डिग्री दे रखो, पैंतालीस डिग्री ए टू है, पैंतालीस डिग्री क्या आ गया, ए टू आ गया। बोलो यहां तक बात क्लियर है। ए वन दो सौ दस कैसे आया ये भी पता है, ए टू कैसे आया ये भी पता है, सब बातें पता हो गई होंगी। अब बस इस मान को इस कंडीशन में अप्लाई कर दो, सवाल का आंसर खत्म है एकदम सू, बिल्कुल कोई दिक्कत ही ना। देखियो ये दो बटे ग्यारह है, या चुपचाप मैं यूं ही ना उतार सकूं, दो बटे ग्यारह ले ये उतार ली मैंने, कौन रोक सके। फिर ब्रैकेट लग रहा तो लगा ब्रैकेट, ये लग रहा ब्रैकेट ले, फिर ये क्या है ए वन और ए वन, ए वन मत लिखियो, अब यहां लिखियो ए वन का जो मान है कितना दो सौ दस, तो यहां लिखो दो सौ दस और एक बार तो लगा दो माइनस, और माइनस कितना ए टू, भैया ए टू की वैल्यू कितनी है पैंतालीस, तो यहां लगा दो पैंतालीस, एक बार माइनस और एक बार तुम्हें पता हो माइनस की जगह बताइए कौन लगेगा, प्लस लगेगा। बोलो क्लियर है, कौन लगेगा, प्लस लगेगा। इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर एक तो बन गई दो बटे ग्यारह है, दो सौ दस माइनस पैंतालीस, और एक इक्वेशन बनेगी दो बटे ग्यारह है दो सौ दस प्लस पैंतालीस। सवाल एकदम खत्म है अगर ये समीकरण सॉल्व हो जाए तो। अब गणित के दृष्टिकोण से देखो तो ये बहुत आसान बात है, बहुत ज्यादा आसान बात है, गिरी हुई तो दो कदम नीचे है। बोलो हाँ या ना? कैसे देखियो, ये बनेगी दो बटे ग्यारह। और अच्छा भैया ब्रैकेट खुलते ही बताइए कोई चिन्ह आवेगा? हाँ भैया गुणा आवेगी, गुणा आवेगी बिल्कुल। 210 माइनस पैंतालीस करे तो एक सौ पैंसठ बन गया। भैया एक सौ पैंसठ तो ग्यारह तक कट जाएगी, एक सौ पैंसठ तो ग्यारह तक कट जाएगी। कितनी बार बताइए? पंद्रह बार। कितनी बार? पंद्रह बार। और पंद्रह में दो की गुणा कर दो, तीस मिनट आ जाएगा। ये तीस मिनट आ मैं हमेशा ध्यान रखियो, कितने बज के आई ये? तीस मिनट आई। कितने बज के? सात बज के। पहले वाले में ही बजे करे, ध्यान रखियो, सात बजकर तीस मिनट, यानी सवाल का आंसर आ गया सात बजकर तीस मिनट। और मैं अच्छी तरह से जानू तुम्हारी नजर में सात बजकर तीस मिनट ही तो साढ़े सात हो गए, बोलो ना हो गए। सात बजकर तीस मिनट की वैल्यू ही तो तुम्हारी नजर में साढ़े सात होती है। ये तो आ गया पहला वाला वैल्यू, ये तो आ गया पहला वाला वैल्यू। और अगर मैं बात करूं इसे निकालने की तो ये क्या आएगी? दो बटे ग्यारह है और दो सौ दस प्लस पैंतालीस हो गए दो सौ पचपन। भाई दो सौ पचपन हो गए, दो सौ दस में पैंतालीस जोड़े तो दो सौ पचपन। अब दो सौ पचपन ग्यारह से नहीं कट रही तो दो सौ पचपन का डबल कर लो, क्योंकि यहां गुणा है दो की। दो सौ पचपन दूनी हो गए पांच सौ दस, पांच सौ दस बटे हो गए ग्यारह। जब मैं इसे काटूंगा तो बताइए कितनी बार कटेगी? छियालीस सही चार बटे ग्यारह, छियालीस सही चार बटे ग्यारह, तो छियालीस सही चार बटे ग्यारह मिनट ये हो गई। कितना बजकर ये हो गई भैया, ये हो गई भैया कितना बजकर ये हो गई। देखियो मैंने क्या बताई, मैंने कहा था या थोड़ी सी ना ऐसे है गई है, जगह सी ना बची, तो ये दूसरी बार वाले के लिए प्लस, दूसरी बार वाले के लिए प्लस बताया था ना, दूसरी बार वाले के लिए प्लस। और मैंने कहा सात बजकर छियालीस सही चार बटे ग्यारह मिनट, कितना बजकर? सात बजकर। तो आंसर दो आए इस सवाल के, एक आंसर तो निकल कर आया सात बजकर तीस मिनट और दूसरा आया सात बजकर छियालीस सही चार बटे ग्यारह मिनट। अब एग्जामिनर पे डिपेंड करे वो तुमसे क्या पूछे, जो भी पूछे तुमको क्या बता देना है, आंसर बता देना है। तुमसे पूछे पहली बार बताइए तो सात बजकर तीस मिनट, दूसरी बार बताइए सात बजकर छियालीस सही चार बटे ग्यारह मिनट। एक बार थम्स अप करके बता दो क्या बात समझ में आई है। विजय कुमार जी बहुत बढ़िया, वर्मा जी मुझे जल्दी से एक बार सभी लोग थम्स अप करके बताओ क्या बात समझ में आ रही है, क्या ये बात समझ में आई है? बहुत बढ़िया अर्जुन, बहुत बढ़िया बेटा, बिल्कुल अगर समझ में आई है, पूरा का पूरा क्वेश्चन समझ में आया है तो मैं एक बार दोबारा से जल्दी जल्दी रिपीट कर देता हूं, क्योंकि अगला क्वेश्चन आपको खुद से करना है, अगला क्वेश्चन आपको खुद से करना है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार मेरे लाडले, बिल्कुल सही जवाब आपका आ रहा है। बहुत बढ़िया, सभी लोग कह रहे हैं कि भैया बिल्कुल समझ में आ रही है, आ रही है समझ में, और काय को ना आवेगी, सौ परसेंट आवेगी, ना आवेगी तो दोबारा समझाऊंगा।
बीस बार भी समझाना पड़ेगा तो समझाऊंगा, लेकिन समझ में कभी ना कभी तो आवेगी। अब दोबारा देखो, एक बार फिर से बता देता हूं। जब भी आपसे कोई भी एक घंटे का अंतर देकर कोई भी एंगल पूछे तो वो एंगल दो बार बनता है। मैंने उसके लिए वैल्यू रखी दो बटे ग्यारह ब्रैकेट में A one plus minus A two. हमेशा ध्यान रखना है ए वन क्या होता है, प्रथम समय में तीस की गुणा। तो प्रथम समय सात और आठ में कौन है, सात। जो भी पहले आया वही तो प्रथम समय है। तो मैंने कही भैया प्रथम समय में, यानी कि प्रथम समय में तीस की गुणा, तो ए वन आ गया सात गुणा तीस तो दो सौ दस आ गया। ए टू कितना है, दिया हुआ कोण है, तो ए टू बताइए, ए टू सवाल में कितना कोण दे रखा है, पैंतालीस डिग्री दे रखा है, तो पैंतालीस आ गया। फिर जब मैंने ये मान A1 और A2 के इसमें सजाए, मुझे पता है पहली बार के लिए माइनस का चिन्ह लगता है, दूसरी बार के लिए प्लस का चिन्ह लगता है। जब मैंने ये देखा तो ये आ गया दो बटे ग्यारह, ए वन दो सौ दस और माइनस कर दिया, माइनस कितना कर दिया, माइनस पैंतालीस कर दिया, क्योंकि ए टू ही तो माइनस करना है, और एक बार माइनस की जगह प्लस। देखो इन दोनों में कोई अंतर ही हो बताओ, ये वाली सिकल और ये वाली सिकल एक जैसी तो है, बस एक ही अंतर है कि इसमें माइनस लग रही है, इसमें प्लस लग रहा है। बताओ कोई दूसरा अंतर हो तो? कोई दूसरा अंतर नहीं है, सब कुछ सेम है। बोलो क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग अब खुद से कर रहे होंगे, मुझे इस सवाल का आंसर बच्चे जल्दी से बताओ। पांच और छह बजे के बीच सत्तर डिग्री का कोण कब बनेगा? दोनों आंसर बताओ, दोनों आंसर बताओ जल्दी से। मुस्कान कुमारी कह रही है सिकल नहीं सर सकल होती है। मुस्कान कुमारी मैं तुम्हें बता दूं, मैं इतना पढ़ा लिखा ना हूं, मैं तो मैं तुम्हें बता तो रहा हूं भाई, मैंने कल भी बताई, मैं तो यार इतना नहीं है कि सब चीजें ने तुम्हें ऐसे बताऊं, जो कह दे करूं बात तुम समझ जाओ वो सबसे बड़ी बात है। तुम भाई ये फीलिंग अन्य समझ रहे हो वो बड़ी बात है बस, ठीक है। चलो भाई बताओ जल्दी से। चलो बेटा रीजनिंग का ना, रीजनिंग का पूरी ओवरऑल रीजनिंग का ये केवल एक ऐसा टॉपिक है जिसमें दो तीन फॉर्मूला लगाने पड़ते हैं, बाकी किसी भी रीजनिंग के टॉपिक में फॉर्मूला नहीं लगाने दूंगा, ये वादा है आपका, आपसे मेरा, ठीक है, ये आपसे आ, मेरा वादा है, एक भी एक भी क्वेश्चन में मैं आपको फॉर्मूला नहीं लगाने दूंगा। देखो भाई ध्यान से देखेंगे, पांच और छह के बीच सत्तर डिग्री का कोण पूछ रहा हूं, और सत्तर डिग्री ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है ये कह रहा भैया, ये कह रहा क्या कह रहा है, ये पांच और छह सत्तर डिग्री कुछ ना कह रहा, बहुत आसान है। ए वन निकालो, ए वन क्या आएगा, मैंने क्या कहा था, ए वन प्रथम समय में तीस की गुणा, तो भैया पांच ही तो प्रथम समय, पांच में तीस की गुणा। बहुत सारे बालक सोचे भैया हमें कैसे पता पड़ेगी प्रथम समय कौन है, अरे मेरे भैया सवाल पढ़ के देख, तू तू पढ़ के देख, पांच और छह के बीच पहले मोहम्मद क्या निकली, पांच ही निकली ना, तो पहला समय पांच ही है, और जो भी मोहम्मद पहले निकले वही सही है। अब देखो तो ये आई पांच गुणा तीस, बराबर डेढ़ सौ बन गया, यानी 150 वैल्यू बन गई ए वन की। और ए टू की कितनी बनेगी बताइए? ए टू की तो जो कोण में दे रखी है, कितने डिग्री का कोण है सवाल में? 70 डिग्री, तो ए टू बन गया 70 डिग्री। बोलो बात क्लियर है? जब मैं इसे सॉल्व करूंगा, मैंने क्या कहा था ब्रैकेट में, मैंने देखिए पिछले सवाल में समझाई, यही तो रखनी है, दो बट्टे ग्यारह A one plus minus A two, बात क्लियर है, बिल्कुल यही रखनी है। तो ये बन जाएगा दो बट्टे ग्यारह और ब्रैकेट में एक बार तो हो जाएगी कुछ ना, दो बट्टे ग्यारह रख के और ब्रैकेट लगाए के एक बार इन दोनों ने घटा दो और एक बार इन दोनों ने जोड़ दो, खेल खत्म। कुछ भी तो ना है क्या भाई, अरे कुछ भी तो ना है, एक बार दो बट्टे ग्यारह रख के इन दोनों ने घटा दो, एक बार जोड़ दो, खेल खत्म। जो लोग ट्रिक मांग रहे हैं यही ट्रिक है, एक बार घटा दे एक बार जोड़ दे, खेल खत्म। देखो तो ये आया 150 माइनस सत्तर, एक बार माइनस है गई और एक बार दो बट्टे ग्यारह है, ब्रैकेट लगाओ भैया, 150 प्लस सत्तर करो भैया, एक बार प्लस हो, खेल खत्म है यही। जल्दी देखो, देखो दो बट्टे ग्यारह हुई, 150 में से एक सौ, एक सौ पचास में से 70 घटाओ, तो 150 में से यदि मैं 70 घटाऊं तो 80 आएगा भैया, 80 आएगा भैया। अब ये बताओ 80 आ गया, पक्का 80 है ना, 150 माइनस 70 180, एक सौ, अ, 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 मैं 80 बोल रहा हूं भाई, केवल 80। देखिए लिखी तो बिल्कुल सही है, यो मत सोचिए मास्टर क्या कह रहा है भाई, लिखी बिल्कुल सही है। 150 माइनस 70 बराबर 80, तो 80 दूनी 160, 160 बटे कितने हो गए, 11 हो गए, 160 बटे 11 हो गए। तुम बुरा ना मानो तो मैं भाग दे के देख लूं, मैं ऐसे भाग दे के एक बार देख लूं तो क्या जा रहा हूं सवाल, अगर थोड़ी बहुत उम्मीद लग रही होंगी गलत होने की तो वो भी खत्म हो जाएंगी। तो ये कितना आएगा, ग्यारह एकम ग्यारह और छह में से गए पांच उतारी जीरो, ग्यारह चौक चौवालीस, और ये आ जाएगा चौदह सही छह बटे ग्यारह। बोलो क्लियर है? जल्दी से बताओ भाई, बिल्कुल क्लियर है ना? तो ये आ जाएगा चौदह सही छह बटे ग्यारह। एक बार सभी लोग कैलकुलेट करके देख लेना, एक सौ साठ बटे ग्यारह बराबर चौदह सही छह बटे ग्यारह। और बच्चे अगर मैं इसे कंप्लीट आंसर बोलना चाहूं तो ये क्या बनेगा, पांच बजकर चौदह सही छह बटे ग्यारह, पांच बजकर चौदह सही छह बटे ग्यारह। एक ये कौन है भाई, यार नीचे करिए, चौहान है, क्या नाम है ये? ये अगर प्लीज सर घड़ी का पूरा टॉपिक करवाएं। अरे मेरे भैया पूरा ही तो करवा रहा हूं, ऐसे ऐसे का बोले कर रहे हैं। देखियो, और एक और बालक कुछ कह रहा हो, गुरुजी आप बहुत सेल्फिश हो, आप अपने काम की कमेंट्स पढ़ते हो। अर्नब पायलट बेटा तेरा नाम ले लियो, तू गुस्सा मत कर ले, तेरा नाम तो मैं यहां सजाए दूं, गुस्सा मत कर, यूं करो तुम सेल्फिश हो जी। अरे मैं काय को सेल्फिश हूं भैया, ऐसे ऐसे मत करे, ले मैंने तेरा नाम लिख दिया बोर्ड पे, अब बता तू खुश रहे बेटा। और लाइक जरूर कर दियो, अब अब तो लाइक कर दे अगर अब भी ना करो हो तो। चलो भाई अब आगे देखो भाई, तो जब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन इस पर चलता हूं तो यहां पर माइनस की जगह क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये आएगा दो बटे ग्यारह और ब्रैकेट खुलते ही लगेगी गुणा 150 में 70 जोड़ेंगे तो 220 बनेगा। बोलो हाँ या ना? 220 तो 11 तक कट जाएगी ना, 220 यूं कर रही है 11 तक ले तुम काट दे, कितनी बार, 20 बार, 11 दूनी 22 और 0, 20 बार बोलो कट गई ना कट गई। तो ये क्या आ गया, 20 दूनी 40, इसका मतलब 40 मिनट। तो कंप्लीटली आंसर क्या बोलूंगा बच्चे, पांच बजकर चालीस मिनट, पांच बजकर चालीस मिनट। दिवाकर किंग, अब दिवाकर किंग कहने लगे हम तुम्हारे दुश्मने का जो हमारा नाम ना ले रहे, जा बेटा तेरा ले लियो तो ते दोस्ती पक्की आज के बाद। चल अब देख पांच बजकर चालीस मिनट आंसर आ गया। यहां तक सभी को बात समझ में आ गई होगी। तो पांच बजकर चौदह सही, छह बटे ग्यारह पहली बार बनेगा, पांच बजकर चालीस मिनट दूसरी बार बनेगा। यह बात आप सभी को समझ में आती होगी। मैं अगले पॉइंट पर चलता हूं। अब एग्जामिनर तुमको कैसे फंसाएगा सुनो। अब एग्जामिनर तुमको कैसे फंसाएगा ध्यान से समझना। एग्जामिनर पे अभी एक बाण और है जिससे वो तुम्हें जबरदस्त तरीका से फंसा सके। कौन सा बाण है भैया, और दिखा दो, क्योंकि हम फंसना तो चाह ही ना रहे ना। यूपी पुलिस की वर्दी को सवाल है। देखियो अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो और देखियो अब तक हमें सब कुछ पता चल गया वो कैसे फंसाएगा। देखो सवाल देखेंगे ध्यान से। सवाल क्या कह रहा है, सवाल कह रहा है बेटा शिवम कि चार और पांच के बीच में मिनट की सुई घंटे की सुई से पांच मिनट आगे कब होगी, पांच मिनट आगे कब होगी। ध्यान रखियो ये सवाल कोई कोई दूसरा सवाल ना, बिल्कुल वही सवाल है जिसका तुम इंतजार कर रहे, जिसका तुम इंतजार कर रहे। देखो कैसे है, सबसे पहले ए वन तो तुम निकाल ही लोगे इसमें, तुम बोलोगे भैया ए वन आएगा चार में तीस की गुणा करके। जब मैं चार में तीस की गुणा करूंगा तो ये आएगा 120। बोलो बात क्लियर है। चार में जब मैंने तीस की गुणा करी तो 120 आ गए, क्योंकि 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 भैया पहली वैल्यू में तीस की गुणा करने से ही तो ए बनाता है। चार में जब मैंने तीस की गुणा कर दी तो 120 आ गया। अगर मैं A2 निकालूं तो A2 पर समस्या आ रही है, क्योंकि पिछले सवाल में हमें A2 पता होती थी। एक्चुअल में A2 होता क्या था, A2 होता था दिया हुआ कोण। मुझे पता था यहां 45 डिग्री है तो मैंने यहां A2 लिख दिया 45 डिग्री। अगर मैं आगे ध्यान से देखूं, चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगर मैं यहां पर 70 डिग्री की बात करूं तो A2 70 degree हो गया, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे देखो ध्यान से, आगे देखो ध्यान से, ये 70 डिग्री हो गया। लेकिन अगर मैं इस सवाल की बात करूं तो इस सवाल में कोई भी डिग्री मुझे मालूम नहीं है। बताओ बात क्लियर है, कोई भी डिग्री मुझे मालूम नहीं है बच्चे सुमित। तो मैं अब क्या करूंगा ऐसे केस में, ध्यान से देखो, ध्यान से देखना। तो मैं यहां पर ऐसे केस में जो भी मिनट है ना, जो भी मिनट है उसमें ये कह रहा है कि ये कह रहा हूं चार और पांच के बीच मिनट की सुई घंटे की सुई से पांच मिनट आगे चली गई। तो ये बताओ पांच मिनट आगे गई है तो कुछ डिग्री को अंतर बनाए गई तो गई होगी। क्लास में मैंने सबसे पहली क्लास में ध्यान से देखी हो, घड़ी की सबसे पहली क्लास का पहला सवाल यह था कि मिनट की सुई एक मिनट में कितनी डिग्री चलेगी, और उसका आंसर था छह डिग्री चलेगी। बात याद आ रही है? मिनट की सुई एक मिनट में छह डिग्री चलती है। बच्चे Ankit मिश्रा, मिनट की सुई एक मिनट में छह डिग्री चलती है। तो ये बताओ जब भी तुमसे बोले ना पांच मिनट, कितनी भी मिनट बोल दे, इसमें केवल छह की गुणा कर दी तीस डिग्री आ जाएगा। पांच मिनट है तो पांच गुणा छह तीस डिग्री, आठ मिनट होती तो आठ गुणा छह अड़तालीस डिग्री, नौ मिनट होती तो नौ गुणा छह चौवन डिग्री। यानी जितनी भी मिनट हो उसमें छह की गुणा कर देना, आंसर मतलब तुम्हारा डिग्री आ जाएगा। तो ये बताओ पांच गुणा छह क्या मैं कह सकता हूं ए टू की वैल्यू तीस डिग्री है। अब एक और बात ध्यान रखना, एक और बात ध्यान रखना, क्या कह रहा है ये, पांच मिनट आगे कब होगी। ध्यान रखना जब भी आगे बोले ना, आगे बोले तो हमेशा ध्यान रखना केवल और केवल आगे के लिए बच्चे प्लस करते हैं, आगे के लिए प्लस करते हैं और पीछे के लिए माइनस करते हैं। आगे के लिए प्लस करते हैं, जब भी मिनट की सुई आगे होगी तो प्लस करेंगे और मिनट की सुई पीछे होगी तो माइनस करेंगे। अब ये अगर आगे है तो प्लस कर दो, बस हो गया सवाल। ये आ गया दो बटे ग्यारह है और ब्रैकेट में एक सौ बीस प्लस करेंगे क्योंकि यानी आगे बोली है, बोलो ना करी तो मैं क्या करूंगा प्लस, तो एक सौ बीस प्लस कितने हुए तीस हुए। ये क्या बन गई दो बटे ग्यारह है गुणा एक सौ बीस और तीस बन गए एक सौ पचास। बात क्लियर है? जितने भी लोग आंसर कर रहे हैं ध्यान से बेटा जल्दी जल्दी आंसर बताओ क्या आएगा। तो ये आएगा डेढ़ सौ दूनी तीन सौ, तीन सौ बटे ग्यारह है और तीन सौ में ग्यारह से दे दो क्या भाग। जब मैं तीन सौ में ग्यारह से भाग दूंगा तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस, यहां आठ उतारी जीरो, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो ये वैल्यू मुझे कितनी प्राप्त हुई सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट। तो मैं क्या बोलूंगा, मेरे प्रश्न का कंप्लीट आंसर आएगा चार बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट। चार बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट, एकदम कतई जबरदस्त आंसर बन जाएगा। लेकिन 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 लाइक कर दो सर, मेरे में लाइक नहीं आती। अच्छा मुकेश कुमार, कोई बात ना बेटा, तू दिल ते लाइक कर देता हूं, तू दिल ते लाइक कर दे, दिल ते तो करता ही होगा ना बच्चे। चलो भाई एक बार जल्दी से लाइक कर दो। भाई ये कौन आदमी है?
संकित मोहित जी, अरे मेरे भाई मैं ना जानू, मैं ना जानू भैया। चलो आगे बढ़ो ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जल्दी से मुझे इस सवाल का आंसर बताओ। यह सवाल क्या कह रहा है? लगातार तीन सवाल आएंगे एक जैसे, ध्यान से करियो, देखो बहुत ध्यान से पढ़ियो। कह रहा एक घड़ी है, एक बजे एक बार, दो बजे दो बार, तीन बजे तीन बार, अर्थात जितना समय होता है उतनी ही बार बोलती है। अच्छा, तो ये वो वाली घड़ी है जो हमारे बहुतन के घर में होएगी, वो पता तुम्हारे घर में होएगी, वो पेंडुलम से जो लटको रहे वहां में, और वो कैसे बोले, जैसे ही दो बजे ना आए तो वो हल्का सा तो गाना गावे टन टन नन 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 नन, फिर उसके बाद दो बार बोले टन टन। और तो ये आलसन के घर में पाई जा मैं ऐसी घड़ी कि देखना ना पड़े कितने बजे, बस लेटे लेटे ही घंटा गिन लो और भाई सब अंदाज लगा लो कितने बज रहे हैं। ऐसे ही है ना, कभी कभी एक आध घंटा ऊपर नीचे हो जाए, यूं वो पतो है। चलो कोई बात ना है। तो मैंने क्या बोला, एक घड़ी एक बजे एक बार, दो बजे दो बार, तीन बजे तीन बार, अर्थात जितना समय होता है उतनी बार बोलती है। तो क्या कह रहा है ये, कह रहा है बताओ इस क्रम में घड़ी आठ घंटे में कितनी बार बोलेगी। अब यहां बहुत सारे कलाकार ऐसे हैं जो यूं कहेंगे आठ घंटा में आठ ही बार बोलेगी, खत्म। तुम्हें लगे कि एग्जाम में इतना आसान सवाल देकर है, तुम बताओ दिल पे हाथ रख के कह दो यह बात है, बिल्कुल ना दे सके। तुम कह रहे हो आठ घंटा में आठ बार बोलेगी, अरे आठ बार कैसे बोल जाएगी? ध्यान से समझो क्या कहना चाह रहा है। आठ घंटे में कुल कितनी बार बोलेगी, क्वेश्चन ये है। ध्यान से देखो बेटा राजू, क्वेश्चन क्या है ध्यान से देखो, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या है देखो। क्वेश्चन कह रहा है एक बजे बोलती है एक बार, दो बजे बोलती है दो बार, तो ये बताओ ये वैल्यू जुड़ती ना चली जाएंगी। आगे तीन बजे कितनी बार, तीन बार, चार बजे कितनी बार, चार बार। अब ऐसे लगातार जोड़ोगे तो थक जाओगे, क्योंकि यहां तो आठ ही घंटा बोले है, सके कल को और ज्यादा पूछ ले फिर तो दिक्कत है ना। इसका मतलब है कि ये लगातार चलती रहेगी और कितने तक जाएगी, प्लस आठ तक जाएगी। अब यहां मैं दिमाग लगाऊं तो यहां ते तो गणित को एक फॉर्मूला बन रहा है, लगातार संख्याओं का योगफल बराबर फलानो ढिकानो, आहा या ना बताओ ना, ये बताओ, प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच, ऐसे ही जब आठ तक जाएंगे तो यहां गणित का कौन सा फॉर्मूला बन रहा है, जल्दी याद करो बचपन वाली बातें, n n plus one upon two, लगातार संख्याओं का योग बराबर n n plus one upon two. कहने का मतलब है जितने बच्चों को पता है बहुत शानदार, और अगर ये भी ना लगाना चाहें तो मैं तो देसी भाषा में यूं तो कह सकूं कि लास्ट वाली संख्या लिखो, एन का मान लास्ट वाली संख्या ही तो होवे, कितनी है आठ, और लास्ट वाली संख्या से जो भी एक बड़ी संख्या है उससे गुणा कर दो, तो आठ गुणा कितने हुए नौ।
और भाग कितने से? दो से भाग दे दो, खेल खत्म है यही। दो से आठ कितनी बार खत्म? चार बार खत्म, और नौ चौके आ गए छत्तीस, और छत्तीस बार बोलेगी, और ध्यान रखियो यही आंसर है, छत्तीस बार बोलेगी, यही मेरे प्रश्न का आंसर हो जाएगा। किसी को कोई भी दुख दर्द तकलीफ परेशानी समस्या दिक्कत हो तो बता दियो एक बार, बिल्कुल समझ में आ गई होगी ये बात, बिल्कुल समझ में आ गई होगी। तो मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, मैंने यहां पर बोला कि छत्तीस बार आंसर है। क्या ऐसा क्वेश्चन हम अब कर पाएंगे? देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगले क्वेश्चन पे पूरी ताकत लगा दी हो, लेकिन यार सुनो क्वेश्चन तो ठीक है, कितना गजब का कॉम्बिनेशन बन रहा है। आदमी देख रहे हैं सात सौ सोलह, लाइक हो रही है छह सौ सोलह, आदमी सात सौ सोलह, लाइक छह सौ सोलह, तो अपने आप समझ जाओ कितने की कमी चल रही है, सौ की कमी चल रही है, सौ की कमी। एक बार जबरदस्त तरीका से दिखा दो कि भैया हम ये कमी पूरी कर देंगे, और यदि हम इतनी मेहनत से, यदि हम इतनी मेहनत से कमी पूरी कर सकते हैं तो एकदम दमदार तरीके से काम चलेगा। जल्दी से एक बार कमी को पूरी करेंगे मेरे दोस्त, एक बार शानदार तरीके से देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सर दोबारा समझा दो यार, अरे दोबारा समझ ले, क्या दिक्कत ले रहा हो। देखियो, देखो कैसे, ध्यान से देखो, ये कहवे एक घड़ी एक बजे एक बार बोले, दो बजे दो बार बोले, तीन बजे तीन बार बोले, आठ बार, आठ, आठ कहां गई, आठ घंटे में कितनी बार बोलेगी? तो भैया मैंने प्लस एक से लेके आठ तक प्लस कर दिए। अब गणित में बार बार मास्टर ने बचपन थी अब तक चीख चीख के पढ़ाई, आठ बार लगातार अगर पूछा है प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच ऐसे करके डॉट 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 कितने तक भी पूछ ले, N N plus one upon two, N का मतलब लास्ट वाली संख्या, आठ गुणा कर दो, एक ज्यादा थे दो ते दे दो भाग, खेल खत्म, स्वाहा, दो चौक आठ और नौ चौक छत्तीस, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलियो, और अब क्या ऐसा आंसर करियो कि गलत मतलब आंसर खुद ही कह दे कि भाई बाबूजी मुंह माफ करो और बिल्कुल सही कर रहे हो तुम तो। देखियो क्या सवाल है, देखियो क्या सवाल है, वही सवाल है बिल्कुल, बस कितने घंटा में पूछ रहा हूं, बारह घंटा में। जल्दी बताओ कितना आंसर है, बारह घंटे में कितना आंसर आएगा? मैं बोलूंगा बारह है, लास्ट की वैल्यू बारह है, गुणा कर दो एक अगली ते तेरह, अरे बारह के बाद तेरह ना आवे बताइयो, बिल्कुल आवे, और भाग कितने से, दो से, दो छिक्के बारह है, तेरह छिक्के अठहत्तर, सवाल है गो खत्म। बोलो भाई बात यहां तक क्लियर हो तो थम्स अप करके दिखा दो, और जो आपके अठहत्तर अठहत्तर आंसर चल रहे हैं ना, दिल इतना खुश है जाए, ऐसा लगे कि काश तुम सामने होते और पार्टी कर रहे होते हम और तुम, लेकिन कोई बात ना है, सपने में कर रहे हैं भाई, क्योंकि आप लोग अभी सामने हकीकत में ना हो ना। एक दिन वर्दी पहन के आइयो, rojgar with ankit आपका स्वागत करेगा जबरदस्त तरीके से भाई, सब के सब हम आपसे, हमारे परिवार में आप सभी का भी स्वागत होगा एक दिन जब वर्दी पहनकर आ रहे होगे। जल्दी बताओ आंसर कितना आएगा, तेरह छह अठहत्तर, खेल खत्म। अब तुम्हें यूं लग रही होगी भैया अब ना रुकूं मैं ऐसे सवालन में, अब तो मुझे जैसा कोई ना है, लेकिन ध्यान रखियो अगले सवाल पर टम्पू पलट जाएंगे।
अगले सवाल पे टम्पू पलटेंगे। कैसे पलटेंगे भैया? ध्यान से देखो अगले सवाल पे क्या गलती होगी, ध्यान से देखेंगे तो इसका आंसर अठहत्तर आ गया। अब मेरे दिमाग में एक बात फिक्स हो गई, जितने भी घंटा में बोले उसे लिख लो और उससे अगली संख्या से गुणा कर दो और दो से भाग दे दो, जो भी आ जाए वो आंसर है। लेकिन प्रॉब्लम कहां है, देखो ध्यान से, इस सवाल का आंसर जल्दी से करो, इस सवाल का आंसर जल्दी से करो। अठारह घंटे में कितनी बार बोलेगी, मुझे यह बताओ, अठारह घंटे में कितनी बार बोलेगी, जल्दी से बताओ भाई, अठारह घंटे में कितनी बार बोलेगी, जल्दी से बताओ इस सवाल का आंसर, मैं तुम्हारी हेल्प करे दूं। अठारह, लास्ट की वैल्यू अठारह गुणा उन्नीस, भाई अठारह के बाद उन्नीस और दो से भाग, बताओ जल्दी जल्दी बताओ आंसर क्या आएगा। इस प्रश्न का एकदम सटीक आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से मुझे इस प्रश्न का आंसर बताएंगे। एक सौ इकहत्तर आंसर आ रहा है मेरे दोस्तों का, वाह मेरे चीता वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मेरे चीता मेरे शेर। एक सौ इकहत्तर की लाइन ऐसा लगा दी है जैसे कि कुछ है ही ना जिंदगी में, बस एक सौ इकहत्तर ही संख्या रह गई है, बाकी कोई संख्या बची ना। चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ। अब ध्यान से समझिए मेरी बात, एग्जामिनर इस बार खेला कर रहा है, एग्जामिनर इस बार खेल खेल रहे हो तुम ते। कैसे? एग्जामिनर पतो ही अठारह घंटा दंगो, बालक बैठो जोश में, अठारह देखते ही टूट पड़ेगा और अठारह ते अगली संख्या ते गुणा करके दो ते उड़ा देगो। कैसे कहबेगो, दो निम्मा अठारह और उन्नीस को पहाड़ो, या तो वहां पे आतो होएगो, नहीं तो ऐसा करेगो उन्नीस में नौ की गुणा नौ निम्मा इक्यासी का एक हासिल आठ, नौ एकम नौ आठ सत्रह, एक सौ इकहत्तर, फिर क्या हो गयो आंसर ऑप्शन नंबर ए पे और मिलेगा, ध्यान रखियो ऑप्शन नंबर ए पे मिलेगा ये आंसर। फिर ये आंसर गलत क्यों है, अब ये समस्या है, अब ये आंसर गलत क्यों है, अब ये समस्या है कि ये गलत क्यों है। मेरी बात ध्यान से सुनना बच्चे, बिल्कुल गलत आंसर कर रहे हैं आप, बिल्कुल गलत आंसर क्यों कर रहे हैं, ध्यान से सुनो। सर पैटर्न तो यही है, फिर ये आंसर गलत क्यों हो गया? ये आंसर इसलिए गलत हो गया क्योंकि ध्यान रखने लायक बात यह है कि 18 घंटे बोले हैं तो 18 गुणा उन्नीस बटे दो नहीं होगा। तुम जानते हो कि मैक्सिमम 12 बजते हैं, तुम जानते हो मैक्सिमम बारह बजते हैं और बारह के बाद जब तेरह बजेगा तो भाई साहब वैल्यू एक हो जाएगी। एक बार हां या ना जल्दी से बता दो, बारह के बाद जब तेरह बजेगा तो मैक्सिमम वैल्यू एक जाएगी, चौदह का मतलब दो जाएगी, पंद्रह का मतलब तीन जाएगी। प्यारे बच्चे हमेशा ध्यान रखना, जब भी कभी संख्या बारह से ज्यादा आ जाए तो संख्या का सवाल दो भागों में टूट जाएगा। यानी अगर वैल्यू यहां पर अठारह है तो ऐसे केस में यह दो भागों में टूट जाएगा, मैक्सिमम बारह तक जा सकता है, केवल बारह तक। और दूसरा कितने तक जाएगा, अठारह के बाद बारह से जितना भी अंतर रह गया, टोटल अठारह है, बारह तक पहुंच गए, बताइए कितने तक और जाना है, छह तक जाना है। तो यह भाग में दो में टूटेगा, अठारह अलग और छह अलग, सॉरी बारह अलग और छह अलग।
बात समझ में आ रही है? तो यहां से क्या बनेगा, बारह गुणा कर दो तेरह और बटे दो, तो ये आया दो छिक्के बारह और तेरह छिक्के अठहत्तर। ऐसे ही ये आया छह गुणा सात बटे दो, दो तिया छह और सात तिया इक्कीस। और बच्चे अठहत्तर और इक्कीस का जो योगफल होगा, अठहत्तर और इक्कीस का जो योगफल होगा वही आपके प्रश्न का आंसर होगा, अर्थात 99। अर्थात 99 आपके इस प्रश्न का एकदम सही जवाब होगा। क्या यह बात आपकी समझ में आ रही है प्यारे बच्चे? जल्दी से बता दो। बहुत शानदार, थम्स अप करके दिखा दो एक बार, थम्स अप नहीं लाइक करके दिखा दो, बिल्कुल समझ में आ रहा है। मैं देखना चाहता हूं कितनी लाइक एक साथ बढ़ती है। देखते रहिए, देखते रहिए और भाई वो कंप्यूटर महोदय 770 लाइक हैं। अभी देखना मेरे चीता एक बार में साढ़े आठ सौ पार करेंगे, साढ़े आठ सौ। जल्दी से एक बार दिखा दो भाई, कंप्यूटर महोदय ये कह रहे हैं ये बिल्कुल ना कर सकें, एक बार दिखा दो दोस्तों, एक बार ताकत कभी तो मेरी लाज रख ले करो तुम, बिल्कुल तुमने नाक कटवा के रख रखी है। जल्दी से बताओ, ये आंसर आया 99, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। मैं अब दोबारा कहूंगा नहीं तुमसे लाइक करने की, अगर तुम कर सकते हो तो खुद से कर दो। 99 इस सवाल का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और दोस्तों ये रहा आज की क्लास का अगला सवाल। ये लास्ट सवाल इस पैटर्न का है। क्या कह रहा है, पूरे एक दिन में घड़ी कितनी बार बोलेगी? जल्दी बताओ, पूरे एक दिन में घड़ी कितनी बार बोलेगी? पूरे एक दिन की बात कर रहा है, एक दिन का मतलब होता है 24 घंटे। तो ये मत कर दियो कि 24 गुणा पच्चीस बटे दो। अब तुम तो ये बात समझ गए होंगे कि 24 गुणा पच्चीस बटे दो करोगे तो गलत हो जाएगा। क्यों भाई? 24 गुणा पच्चीस बटे दो करोगे तो गलत हो जाएगा। फिर क्या करेंगे? वो ही वाली बात है कि अभी अभी हमने ये देखा था पिछले सवाल में कि 12 की वैल्यू 78 गई थी, 12 की वैल्यू 78 गई थी। इसका मतलब यह है कि 78 एक बारह की हो गई और दूसरे बारह की भी 78 हो गई। आपके पास दो रास्ते हैं, या तो 78 प्लस 78 कर दो, कहने का मतलब है 78 प्लस 78 कर दो, या 78 में दो की गुणा कर दो, आएगा तो 156 ही। अर्थात मेरे इस प्रश्न का आंसर 156 बन जाएगा। मेरे किसी भी दोस्त को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। बहुत बढ़िया, अगले प्रश्न पर चलते हैं। जल्दी से मुझे इस प्रश्न का आंसर बताएंगे। प्रश्न इस बार बहुत शानदार है, इस बार प्रश्न शानदार है, लेवल भी शानदार है। तो प्रश्न क्या कह रहा है? यह कह रहा है कि एक घड़ी जब गुरुवार सुबह 8 बजे देखी जाती है, एक घड़ी जब गुरुवार सुबह 8 बजे देखी जाती है तो सही समय से 3 मिनट पीछे होती है। सही समय से कहां होती है? 3 मिनट पीछे होती है। आगे कह रहा जबकि जब वह शनिवार सुबह 8 बजे देखी जाती है तो वह सही समय से 5 मिनट आगे होती है।
यह घड़ी बृहस्पतिवार सुबह आठ बजे तो सही समय से तीन मिनट पीछे चल रही थी और भाई साहब शनिवार सुबह आठ बजे सही समय से पांच मिनट आगे पहुंच गई। तो ये क्वेश्चन कह रहा है बताइए इस घड़ी ने सही समय कब दिखाया होगा, बताइए इस घड़ी ने सही समय कब दिखाया होगा, ये क्वेश्चन कहना चाह रहा है। कैसे इस प्रश्न का आंसर करते हैं ध्यान से देखो, बहुत शानदार ट्रिक बता रहा हूं ताकि कभी भी ये गलत ना हो। ये होता है कि जब कोई हमारी घड़ी पहले पीछे होती है या पहले आगे होती है और लास्ट में वो अगर पहले आगे होती है तो लास्ट में पीछे हो जाती है और पहले पीछे होती है तो लास्ट में आगे हो जाती है। फिर पूछता है घड़ी ने सही समय कब दिखाया। डायरेक्ट बता रहा हूं कि कैसे करेंगे, देखो बिल्कुल डायरेक्ट बता रहा हूं जिससे कि आपका सवाल बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है जब घड़ी गुरुवार सुबह आठ बजे देखी गई। मैं यहां पर लिख सकता हूं गुरुवार, मैं यहां पर लिख सकता हूं गुरुवार कितने बजे? सुबह आठ बजे। सुबह का मतलब हो गया आठ ए एम, सुबह का मतलब हो गया आठ ए एम। यहां तक बात क्लियर है। आगे क्या कह रहा है? आगे कह रहा है जब गुरुवार सुबह आठ बजे देखी जाती है तो सही समय से तीन मिनट पीछे होती है। इसका मतलब यह हुआ सुबह आठ बजे की वैल्यू क्या मैं लिख सकता हूं? माइनस तीन। माइनस तीन क्यों लिखा? क्योंकि वो तीन मिनट पीछे थी। माइनस तीन क्यों लिखा? क्योंकि वो तीन मिनट पीछे थी, आगे होती तो प्लस लिख देता। फिर क्या कह रहा है? जबकि जब वह शनिवार सुबह आठ बजे देखी जाती है। कब देखी जाती है बच्चे? शनिवार को देखी जाती है। कितने बजे? सुबह आठ बजे। इसका मतलब आठ ए एम हो गया। अगर रात के होते तो पीएम हो जाता, दिन के हैं तो एएम रहेगा। फिर इसकी कंडीशन क्या है? कंडीशन यह है कि तो वह सही समय से पांच मिनट आगे होती है। सही समय से पांच मिनट आगे होती है, इसका मतलब यहां पर मैंने पांच लिख दिया। यहां तक सभी को बात समझ में आती होगी। पहले माइनस तीन है फिर प्लस पांच है। क्वेश्चन एक लाइन में खत्म हो जाएगा। कैसे खत्म हो जाएगा ध्यान से सुनो। देखियो, अगर मैं तुमसे यह बोलूं, अगर मैं तुमसे यह बोलूं क्या बृहस्पतिवार, भाई गुरुवार का मतलब बृहस्पतिवार ही तो है, मैं बोलूं कि गुरुवार के सवेरे आठ बजे से शनिवार के सवेरे आठ बजे तक घड़ी कितने घंटे चली, तो तुम बोलोगे भैया घड़ी चली टोटल अड़तालीस घंटे। अड़तालीस कैसे आया? बृहस्पति के सुबह आठ से शुक्रवार के सुबह आठ तक चौबीस घंटा, और शुक्रवार के सुबह आठ से शनिवार के सुबह आठ तक फिर चौबीस घंटा, देन चौबीस और चौबीस अड़तालीस घंटा। इसका मतलब घड़ी टोटल ओवरऑल अड़तालीस घंटे चली। घड़ी ओवरऑल अड़तालीस घंटे चली। ध्यान रखना ये घंटे आपको काउंट करना बिल्कुल ढंग से बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके बिना क्वेश्चन गलत हो जाएगा। देखो कैसे, अब क्या करना है, डायरेक्ट ट्रिक सुनो ध्यान से। जो ऊपर वाली वैल्यू है, जो ऊपर वाली वैल्यू है, दोबारा सुनो, जो ऊपर वाली वैल्यू है ध्यान से देखिए वो कितनी है, वो तीन है भैया, वो कितनी है, तीन है भैया। लेकिन भैया वो तो माइनस के तीन है बच्चे, बेशक सही, माइनस के तीन बेशक सही, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो चाहे माइनस की वैल्यू है चाहे प्लस की वैल्यू है, उसे सबसे पहले रख लो। तो ये तीन है तो मैंने यहां पर तीन लिख लिया, बोलो बात क्लियर है, मैंने यहां पर तीन लिख लिया। और फिर उसके बटे में ना, उसके बटे में एक काम करो, इन दोनों ने आपस में जोड़ के लिख लो। ये बताओ ये तीन और पांच जब आपस में जुड़ेंगी तो तीन और पांच आठ बनेंगी, तो तीन के बटे में आठ रख लेंगे। इसका मतलब मेरी बात दोबारा सुनो, ऊपर वाली वैल्यू जो तीन है उसे पहले लिखेंगे और बटे में इन दोनों ने जोड़कर लिखेंगे, तो तीन और पांच आठ हो गया। ऊपर वाली वैल्यू के बारे में बता दूं, चाहे वो माइनस में, चाहे वो प्लस में, चाहे वो कम है, चाहे वो ज्यादा है, वो हमेशा पहले ही लिखी जाएगी। तो तीन ऊपर आ गई, बटे में तीन और पांच आठ हो गई, जुड़ गई। गुणा कर देंगे कितने से, जितने भी घंटे ये निकल के आ रहे हैं, ये कितने अड़तालीस, तो यहां से गुणा कर देंगे। अब ये बताओ क्या अड़तालीस आठ से छह बार कट जाएगी? बिल्कुल कट जाएगी, और छह तिया हो गए अठारह। बच्चे अगर सवाल ये पूछा गया है कि कितने घंटे बाद घड़ी ने सही समय दिखाया होगा, तो जवाब ये है कि अठारह घंटे बाद सही समय दिखाया होगा। लेकिन अगर सवाल ये है कि वो समय कितना था, वो समय कितना था, तो इस अठारह घंटे को हम जोड़ देंगे ऊपर वाले समय में। ध्यान रखना बच्चे, हमेशा ऊपर वाले समय में ही जोड़ते हैं, हमेशा ऊपर वाले समय में ही जोड़ें। ऊपर वाला समय कितना, गुरुवार के सुबह आठ। जब मैं गुरुवार के सुबह आठ में अठारह घंटे जोड़ूंगा, एक और बात याद रखियो, अठारह डायरेक्ट मत जोड़ियो, अठारह डायरेक्ट जोड़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी। एक काम करो, पहले बारह जोड़ो, पहले बारह जोड़ो। भैया बारह जोड़ने से क्या फायदा है? बारह जोड़ने से यह फायदा है कि जब बृहस्पति के सवेरे आठ में तुम बारह जोड़ोगे तो डायरेक्ट भाई साहब ये बताओ, क्या डायरेक्ट मैं कह सकता हूं गुरुवार के रात के आठ बज जाएंगे? रात के आठ बज जाएंगे, अर्थात पीएम हो जाएगा। अठारह जोड़ते तो कैलकुलेशन में फंस जाते, बारह जोड़ रहे हो तो डायरेक्ट एएम पीएम में बदल गया, समय पर कोई परिवर्तन नहीं आया। ध्यान से देखना। और अभी तुम्हें जोड़ना था अठारह और तुमने जोड़ा कितना है बारह, तो कितना और जोड़ोगे, छह और जोड़ोगे। अठारह जोड़ना था, बारह जोड़ा तो छह और ना बच गए, छह और जोड़ो तो अठारह और छह हो गए चौदह। चौदह का मतलब कितना हुआ, दो। ये बताओ भाई साहब, बृहस्पति के रात के आठ बज रहे हैं, बृहस्पति के रात के आठ बज रहे हैं, तो और मैं उसमें छह घंटा आगे बढ़ना चाह रहा हूं, तो ये बताइए बृहस्पति के रात के आठ से फिर नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, बारह, जैसे ही बारह बजेंगे तो बृहस्पति कायम बदल जाएगा। बताइए बताइए, हैप्पी बर्थडे टू you भाई साहब, हम बोलेंगे शुक्रवार में बदल जाएगा, और शुक्रवार में बदलते ही भाई साहब शुक्रवार शुरू हो जाएगा, और आठ और छह चौदह का मतलब दो, इसका मतलब शुक्रवार के दो बजे।
शुक्रवार रात दो बजे अर्थात एएम, इस घड़ी ने बिल्कुल सही समय दिखाया होगा। शुक्रवार दो एएम पर इस घड़ी ने बिल्कुल सही समय दिखाया होगा। बस थम्स अप करके यह बता दो क्या सवाल क्लियर है। यदि हां तो अगला सवाल ऐसा ही दूंगा और ध्यान से करना है आपको, बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। पहले यह बता दो क्या बात समझ में आई है, जल्दी से बताओ कितने लोग ऐसे हैं जिनको समझ में आया है, कितने लोग ऐसे हैं जिनको समझ में नहीं आया। मैं पोल लगवा रहा हूं, पोल पर आंसर देना। सर एक बार यस और नो का पोल लगाओ, पोल पर वोट डालना। अगर किसी बच्चे की समझ में आया है, किसी बच्चे की समझ में आया है तो वो यस करना, किसी की समझ में नहीं आया तो वो नो करना। 700 लोग इस समय देख रहे हैं, कम से कम 500 लोगों की वोट का इंतजार है। जल्दी से बताएंगे। 700 लोग देख रहे हैं, 500 लोगों का इंतजार है। अगर समझ में आया है तो यस और नहीं आया है तो नो। जल्दी से बताएंगे, फिर मैं दोबारा समझा दूंगा, उसके बाद कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी केवल 115 वोट मेरे पास आई हैं। जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से बताएंगे कितने लोगों को समझ में आया है, कितने लोगों को समझ में नहीं आया है। बहुत बढ़िया, दो सौ चौंसठ वोट आई हैं। और वोट करो भाई, जल्दी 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 और वोट करेंगे। कितने लोगों को समझ में नहीं आया और कितने लोगों को समझ में आया है। चलो 72% लोग कह रहे हैं सर बिल्कुल समझ में आ चुका है और 28% लोग कह रहे हैं सर अभी समझ में नहीं आया है। कोई बात नहीं, ये पोल अभी थोड़ी देर बाद दोबारा लगेगा। एक बार पोल हटा दो सर, सर एक बार पोल हटा दो। अब मेरी बात दोबारा समझो, वो 28% भी, अगर 1% भी ऐसा है ना जिसकी समझ में नहीं आया तो अभी मैं दोबारा समझाऊंगा, ध्यान से देखो भाई। ये कह रहा है कि गुरुवार के सुबह 8 बजे देखी गई, तो गुरुवार के सुबह 8 बजे, ये कह रहा है फिर 3 मिनट पीछे चल रही, तो मैंने माइनस तीन लिख दी बेटा। आगे देखो ध्यान से, फिर कह रहा है कि जब शनिवार के सुबह 8 बजे देखी गई, शनिवार के सुबह 8 बजे देखी गई, तो शनिवार के सुबह 8 का मतलब शनिवार के सुबह 8 एएम हो गए। भाई सुबह का मतलब एएम ही तो होता है और रात का मतलब पीएम होता है। तो मैंने कहा कि ये 5 मिनट आगे थी तो मैंने 5 लिख दिया। बच्चे सबसे पहला काम यह है कि हमको यों कैलकुलेशन करनी है, हमारी घड़ी ओवर, ओवरऑल कितनी चली। तो ये बताओ बृहस्पति के सवेरे 8 से लेकर, बृहस्पति के सवेरे 8 से लेकर शुक्रवार के सवेरे 8 तक कितने घंटा हुए? 24 घंटा हुए। और शुक्रवार के सवेरे 8 से शनिवार के सुबह 8 तक फिर 24 हुए। तो टोटल घड़ी क्या मैं कह सकूं यहां से यहां तक 48 घंटा चली। गुरुवार के सवेरे 8 से शनिवार के सवेरे 8 तक घड़ी 48 घंटा चली है, मैं कह सकूं। आगे क्या कह रहा है?
जो भी वैल्यू ऊपर है, अब इसकी ट्रिक क्या कह रही है, इन दोनों में तीन और पांच में माइनस है तो भूल जाओ, माइनस से कोई लेना देना ना है। जो भी वैल्यू ऊपर है, जो वैल्यू ऊपर है उसे पहले लिखो, जो वैल्यू ऊपर है उसे पहले लिखो। तो ऊपर कितनी है, तीन, मैंने पहले तीन लिख ली, बोलो क्लियर है, मैंने तीन लिख ली। फिर उसके बटे में इन दोनों ने जोड़ के लिख दो, ये तीन और पांच जोड़े तो कितने हुए, आठ, यहां मैंने जोड़ के आठ कर दिए। और गुणा कर दो जो भी टोटल टाइम है, कितना है अड़तालीस, तो अड़तालीस से गुणा हो गई। अब आठ से अड़तालीस कितनी बार कट गई बेटा, छह बार, तो आठ छिंग अड़तालीस, आठ छिंग अड़तालीस का मतलब छह तिया अठारह, अठारह घंटे यहां पर हो गए, अठारह घंटे यहां पर हो गए। बात क्लियर है। अब ये अठारह घंटा, अगर ये पूछता कितने समय बाद घड़ी ने सही समय दिखाया तो अठारह घंटे बाद आंसर आ जाएगा। अगर ये बोले कि वो समय क्या था तो ये अठारह घंटे जुड़ जाएंगे ऊपर वाले समय में। गुरुवार के सुबह आठ में जब मैं अठारह घंटे जोड़ूंगा तो अठारह घंटा जोड़ने में तो मुझे ऐसा लग रही है अरे यार अठारह घंटा कैसे जोड़ पाऊंगा, तो बारह जोड़ देना बेटा, पहले पहले बारह जोड़ दे। बारह जोड़ने से क्या फायदा है, जब मैं बृहस्पति के सुबह आठ में बारह घंटे जोड़ूंगा तो मुझे बृहस्पति के रात के आठ बज जाएंगे, और जब बृहस्पति के रात के आठ में छह घंटा जोड़ूंगा तो भाई साहब आठ और छह चौदह। बृहस्पति में ये बताओ आठ के बाद जैसे ही चार घंटा होकर बारह बजेंगे रात के तो बृहस्पति शुक्र में ना बदल जाएगा? बिल्कुल बदल जाएगा भैया। इसका मतलब दो और तो दो बज जाएंगे शुक्रवार सुबह दो। अब बात क्लियर हो गई होगी। दोबारा से पोल लगाओ एक बार कंप्यूटर महोदय। अब जल्दी से यस और नो बताएंगे सभी लोग। पांच सौ वोट जल्दी से कर देंगे और जल्दी से बताएंगे क्या अब समझ में आया है। अब जल्दी से एक बार बता दो, फिर अगले सवाल पर चलेंगे। क्या अब बिल्कुल समझ में आया है? जल्दी से बताओ भाई मेरे दोस्त, जल्दी से बताओ। नया सवाल था तो मैं रिस्क नहीं ले सकता कि यार मैं तुमको ऐसे ही कर दूं। अब की बार सत्तानवे परसेंट लोग कह रहे हैं कि समझ में आ गया है, सत्तानवे परसेंट लोग कह रहे हैं सर एकदम क्लियर है। Thank you मेरे भाई, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अब पता जब चलेगा जब अगले सवाल को आप लोग कर पाओगे। बिल्कुल सेम क्वेश्चन मैं रखने वाला हूं। आज की क्लास का अगला सवाल ये रहा सर आपके सामने, और मुझे इस प्रश्न का आंसर देंगे आप। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बताओ जल्दी से। एक घड़ी जब गुरुवार सुबह चार बजे देखी जाती है, गुरुवार का मतलब हो गया, यहां पर मैंने कहा गुरुवार, गुरुवार को देखी जाती है सुबह कितने बजे? चार बजे। तो चार बजे का मतलब हो गया चार ए एम, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। सुबह चार का मतलब हो गया चार ए एम, कह रहा है सही समय से पांच मिनट पीछे होती है, तो क्या मैं यहां पर माइनस पांच लिख सकता हूं? ये पांच मिनट पीछे है तो मैं यहां पर माइनस पांच लिख सकता हूं। आगे क्या कह रहा है? कह रहा है जब वह शनिवार शाम चार बजे देखी जाती है। कब देखी जाती है? शनिवार को देखी जाती है। कितने बजे? शाम के चार बजे। तो शाम का मतलब पीएम हो गया। ध्यान रखना बच्चे, इस बार अड़तालीस घंटे नहीं बनेंगे, इस बार साठ घंटे बनेंगे।
इस बार टोटल 60 घंटे बनेंगे। 60 घंटे कैसे आए? क्योंकि यहाँ एएम ना है, नीचे की साइड पीएम है, और भाई साहब एएम से पीएम चलोगे तो भी 12 घंटे का सफर तय करना पड़ेगा। दिमाग लगा के 60 घंटे बनाने, ध्यान रखना जो बच्चे यहाँ पर आंसर 48 घंटे करके बताएँगे उनका गलत हो जाएगा। दोबारा से देखो तो 7 मिनट आगे थी यानी प्लस सात हो गया। ये वैल्यू बनी 60 घंटे। ये वैल्यू ओवरऑल कितने घंटे बनी? 60 घंटे बनी। जब ये वैल्यू 60 घंटे बनी, 60 घंटे कैसे बनी देखो, गुरुवार के सुबह 4 से, गुरुवार का मतलब बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार के सुबह 4 से शुक्रवार के सुबह 4 तक 24 घंटा, शुक्रवार के सुबह 4 से शनिवार के सुबह 4 तक फिर 24 घंटा, 24 और 24 48 घंटा। लेकिन शनिवार के सुबह 4 से शनिवार के शाम के 4 तक 12 घंटा भी तो हुए, तो 48 और 48, 24 और 24 48 और 12 60, यानी 60 घंटा बने। तो ये बताओ मैंने क्या कहा था, जो वैल्यू ऊपर है पहले वह लिख लो। ऊपर कितनी है? 5, तो मैं यहां लिखो 5 और बटे में दोनों को क्या करेंगे? योगफल। जब 5 और 7 मिल जाएँगी तो क्या बन जाएँगी? 12, और गुणा कितने से? 60 से। तो 60 मैंने ये लिख दिया, 12 से 60 5 बार खत्म, 5 पंजे 25, 25 घंटे बाद घड़ी ने सही समय दिखाया होगा। अब मुझे एक बात बता दो, क्या यहाँ पर इस 25 घंटे को बृहस्पतिवार के सुबह 4 में जोड़ना कोई दिमाग का खेल नहीं है क्या? क्या उसे माइंड में कैलकुलेशन नहीं किया जा सकता? बिल्कुल किया जा सकता है। जब मैं गुरुवार के, और मैंने तुमसे एक बात कह रहा कि कभी ऐसा ना जोड़े करें, डायरेक्ट 25 25 ना जोड़े करें, पहले या तो 12 जोड़े करें या 24 जोड़े। यूँ बताओ, जब मैं बृहस्पतिवार के सुबह 4 में 25 ना जोड़ के पहले 24 जोड़ दूँ, तो जब मैं बृहस्पतिवार के सुबह 4 में पहले 24 घंटे जोड़ूँगा तो क्या ये डायरेक्ट 24 घंटा बाद बृहस्पतिवार शुक्रवार में नहीं बदल जाएगा? और शुक्रवार कितने बजे में? शुक्रवार 4 बजे में, अर्थात एएम। लेकिन मुन्ना तुमको 25 घंटे जोड़ने थे, तुमको 25 घंटे जोड़ने थे और तुमने जोड़े कितने हैं? 24। इसका मतलब एक और जुड़ेगा, एक और जुड़ेगा, और जब आप एक और जोड़ देंगे तो शुक्रवार का, शुक्रवार का भाई साहब 5 बज जाएगा, 5 एएम, और मेरी घड़ी ने बिल्कुल सही समय समय पर दिखाया होगा। अब एक बार बता दो, क्या बात एकदम क्लियर है?
क्या बात यहां तक एकदम क्लियर है? क्या आपकी समझ में इतनी बात आ रही है? बिल्कुल आपकी समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगली, अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत मेहनत से समझाऊंगा, आपको समझ के जाना है। जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ अर्जुन बेटा, अगले सवाल का आंसर जल्दी से देखते हैं। देखो क्या कह रहा है, एक घड़ी प्रत्येक छह मिनट में दस सेकंड आगे बढ़ जाती है, प्रत्येक छह मिनट में दस सेकंड आगे बढ़ जाती है। यदि इस घड़ी को किसी दिन सुबह चार बजे सेट किया गया हो तो बताइए यह घड़ी उसी दिन शाम छह बजे कितना समय दिखाएगी? शाम छह बजे कितना समय दिखाएगी? Ankit कुमार तू कह पहले भाई अपनी, भाई Ankit कुमार की सुनियो। Ankit कुमार सुन रहा हूं भाई तुम्हारी, सुन रहे हैं भैया, सुन रहे हैं। चलो देखो भाई, एक घड़ी प्रत्येक छह मिनट में दस सेकंड आगे बढ़ जाती है। इसका मतलब यह हुआ कि छह मिनट की वैल्यू कितनी हुई? इसका मतलब यह हुआ कि छह मिनट की वैल्यू दस सेकंड हो गई। इसका मतलब हुआ कि छह मिनट की वैल्यू दस सेकंड हो गई, और अगर दस सेकंड आगे बढ़ रही है तो इसका मतलब क्या होगा? प्लस हो गया। इसका मतलब क्या है? प्लस हो गया। एक घड़ी प्रत्येक छह मिनट में दस सेकंड आगे बढ़ जाती है, बढ़ गई, छह मिनट बराबर दस सेकंड बढ़ गई, बढ़ गई मतलब प्लस कर दिया, और घट रही होती तो माइनस कर देता। ध्यान से देखो। गौरव पांचाल गुरुजी आपसे कुछ काम है, बता बेटा, काम बता, काम बता, कोई दिक्कत ना है, सब काम करवाएंगे, बता तू काम तो भेज, अगर मतलब का होगा, अगर मतलब का होगा तो जरूर करवाएंगे। देखो, यदि इस घड़ी को किसी दिन सुबह चार बजे सेट किया जाता है, सुबह चार बजे, इसका मतलब चार ए एम पर सेट किया जाता है, चार ए एम पर सेट किया जाता है, तो बताइए यह घड़ी उसी दिन शाम छह बजे कितना समय दिखाएगी? शाम छह का मतलब है छह पी एम पर कितना समय दिखाएगी? क्या मैं यह बात कह सकता हूं कि टोटल ओवरऑल चौदह घंटे हैं? चौदह घंटे, चौदह घंटे कहां से आए समझो बात को। यह बताओ, चार बज रहे हैं अभी घड़ी में, सवेरे के चार बज रहे हैं, तो सवेरे के चार से लेकर शाम के चार तक कितने घंटे हो गए? बारह घंटे। सवेरे के चार से शाम के चार तक बारह घंटे, और शाम के चार से छह तक दो घंटे और, तो बारह और दो चौदह घंटे बन गए। अब ध्यान से देखते रहियो, छह मिनट की वैल्यू दस सेकंड है, छह मिनट की वैल्यू दस सेकंड है, तो एक मिनट की वैल्यू कितनी आएगी? एक मिनट की वैल्यू दस बटे छह सेकंड आएगी कि नहीं आएगी? एक मिनट की वैल्यू दस बटे छह सेकंड आएगी, और अगर इसे और भी शॉर्ट करना चाहो तो ये आएगी दो पंजे दस और दो तिया छह, इसका मतलब एक मिनट की वैल्यू आई पांच बटे तीन सेकंड।
इसका मतलब एक मिनट की वैल्यू आई पांच बटे तीन सेकंड। अब यह बताओ बच्चे, अगर एक मिनट की वैल्यू पांच बटे तीन सेकंड है तो क्या मैं साठ मिनट की वैल्यू निकाल सकता हूं? मैंने साठ मिनट की ही वैल्यू क्यों निकाली, पचास की क्यों ना निकाली, सत्तर की क्यों ना निकाली? क्योंकि साठ मिनट का मतलब एक घंटा होता है, साठ मिनट का मतलब एक घंटा होता है। तो इसका मतलब साठ मिनट बोलो या एक घंटा बोलो, उसकी वैल्यू क्या मैं निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकता हूं। जब एक मिनट की वैल्यू पांच बटे तीन है तो साठ मिनट की वैल्यू पांच बटे तीन, तो साठ मिनट की वैल्यू पांच बटे तीन का साठ गुणा हो जाएगी। बोलो हां या ना? पांच बटे तीन का साठ गुणा हो जाएगी, क्योंकि अगर मैं एक मिनट में पांच बटे तीन रोटी खाता हूं तो साठ मिनट में साठ की गुणा ही तो रोटी खाऊंगा। अब साठ तीन से कितनी बार खत्म हो गई? बीस बार खत्म हो गई और बीस पंजे सौ सेकंड हो गई। इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि एक घंटे में जो घड़ी बढ़ रही है वो सौ सेकंड बढ़ रही है। एक घंटे में जो घड़ी बढ़ रही है वो सौ सेकंड बढ़ रही है। टोटल ओवरऑल कितने घंटे हैं? चौदह घंटे हैं। टोटल ओवरऑल कितने घंटे हैं? चौदह घंटे हैं। तो एक घंटे में सौ सेकंड, तो बच्चे चौदह घंटे में कितने सेकंड? सर चौदह घंटे में चौदह सौ सेकंड। कहां से आई बिल्कुल नहीं बताऊंगा कि एक घंटे की वैल्यू सौ सेकंड है तो चौदह घंटे की वैल्यू चौदह सौ सेकंड बनेगी। क्लियर है? आगे देखो ध्यान से, क्या चौदह सौ सेकंड के मिनट बनाए जा सकते हैं? बिल्कुल बनाए जा सकते हैं। कैसे बनेंगे? चौदह सौ में साठ से भाग देकर। क्यों भाग दिया साठ से? क्योंकि भाई मुझे क्या बनाना है, मुझे मिनट बनाने हैं, सेकंड के मिनट बनाने हैं। एक मुझे ये बताओ, एक सौ बीस सेकंड में दो मिनट ना बनेंगी? एक सौ बीस सेकंड में दो मिनट कैसे आई? जब एक सौ बीस बटे साठ किया होगा, साठ से ही तो भाग देंगे मिनट बनाने के लिए। तो इसका मतलब जीरो से जीरो खत्म हो गई, दो से एक सौ चालीस सत्तर बार कट गया और दो से छह तीन बार कट गया। सत्तर बटे तीन का मतलब हो गया तेईस सही एक बटे तीन, तेईस सही एक बटे तीन। और जो ये तेईस सही एक बटे तीन है, ध्यान रखना इसमें तेईस तो कंप्लीट मिनट है, तेईस तो कंप्लीट मिनट है और एक बटे तीन मिनट का हिस्सा है। एक मिनट में साठ सेकंड होती है तो साठ का एक बटे तीन निकालना है, तो क्या मैं यहां पर साठ से गुणा कर सकता हूं? तो यह बन जाएगा तीन से साठ बीस बार खत्म, अर्थात यह वैल्यू बनेगी तेईस मिनट बीस सेकंड। इसका मतलब हुआ कि घड़ी ओवरऑल तेईस मिनट बीस सेकंड एक्स्ट्रा चली।
घड़ी ओवरऑल तेईस मिनट बीस सेकंड एक्स्ट्रा चली, कितने बजे से? सर छह बजे से। कितने बजे से? सर छह बजे से। तो आंसर क्या आएगा? छह बजकर तेईस मिनट बीस सेकंड। तो आंसर क्या आएगा? छह बजकर तेईस मिनट बीस सेकंड। इस प्रश्न का एकदम सही आंसर बनेगा। बात बताओ, क्या बात समझ में आ रही है? क्या बात समझ में आ रही है? छह बजकर तेईस मिनट बीस सेकंड। ऐसा तो नहीं है भाई कि लेवल देख के आप लोग अब यूं सोचो भैया तो बड़े बड़े सवाल कराने लग गए। मेरे भाई बड़े और छोटे कुछ नहीं होते, जो इंपॉर्टेंट है उनको पढ़ना पड़ेगा। तुम्हारे तुम अगर तुम यूं सोचते रहे ना, अरे भैया अरे भैया इन्हें क्या पढ़ूं मैं, देखो बालक को जीवन बड़ो ऐसा हो गए, पता है जैसे ही टफ सवाल आमे ना, हम पता है कितने महान हो में, जैसे ही सवाल कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं तो बहुत बढ़िया, जैसे ही सवाल में फंस गए और सवाल हम पे ना हुआ तो पता है लास्ट में अपने दिल दिल कैसे तसल्ली दे में यूं सोचें अरे ये का पेपर में आ रहा है, ये का पेपर में आ रहा छोड़ यार, ये हम अपने दिल तसल्ली दे में। हमेशा ध्यान रखना, मैं बार बार कहता हूं, गेट लगा दो भाई, मैं बार बार कहता हूं कि सफलता उन कामों को करने से नहीं मिलती जिसमें हमें मजा आता है। सफलता हमेशा उन कामों को करने से मिलती है जिसमें हमारा मन नहीं लगता, जिसमें हमारा मन नहीं लगता। बात एकदम समझ में आ गई होगी सबको बहुत बढ़िया तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल्दी से बताओ इसका आंसर। एक घड़ी में ढाई बजे हैं, यदि समय मिनट की सुई उत्तर पश्चिम दिशा में हो तो बताइए सवा चार बजे मिनट की सुई की दिशा क्या होगी। सवा चार बजे पूछ रहा है, सवाल क्या है इस बार ध्यान से देखो, घड़ी के सवाल में डायरेक्शन टेस्ट लगा दिया गया है, घड़ी के सवाल में डायरेक्शन टेस्ट लगा दिया गया है। घड़ी और डायरेक्शन टेस्ट दोनों को सवाल बना दिया भैया ये तो। ध्यान से देखो कैसे, ध्यान से देखो। मुझे यह बताओ अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं तो यह कौन सा डायरेक्शन है? पूर्व है। यहां पर पश्चिम होता है, जब मैं डायरेक्शन पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा। यहां पर उत्तर होता है, यहां पर दक्षिण होता है। अगर मैं इस बीच वाले डायरेक्शन की बात करूं तो यह डायरेक्शन उत्तर पूर्व होता है। अगर मैं इसकी बात करूं तो यह डायरेक्शन दक्षिण पूर्व होता है। अगर मैं इसकी बात करूं तो यह दक्षिण पश्चिम होता है। और सर यह बीच वाला डायरेक्शन उत्तर पश्चिम होता है, उत्तर पश्चिम होता है। इस प्रकार से हमारे पास ये डायरेक्शन होते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से समझना। कह रहा है घड़ी में ढाई बज रहे हैं और मिनट की सुई उत्तर पश्चिम दिशा में है। मुझे एक बात बताओ, ये विपिन चौधरी ब्लॉक कर भाई पहले, बस इसी की कमेंट दिखाई दे रही है, fast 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 fast. थोड़ी देर पहले ये कह रहा था कि समझ में नहीं आ रहा है, एक कमेंट बार बार करे जा रहा है, बार बार करे जा रहा है।
अरे भाई इससे ज्यादा फास्ट नहीं पढ़ाया जाता मुझ पे। मैं फास्ट पढ़ा दूं, एक घंटा में पचास क्वेश्चन करा के निकल जाऊं और आपकी समझ में कुछ ना आए, बताना फिर क्या करेंगे आप? बताओ भाई, एक घंटे में पचास क्वेश्चन करा दूं, आपकी समझ में कुछ ना आए तो क्या आप कुछ कर पाएंगे? अरे मेरे भाई, बेहतर तरीके से क्वेश्चन चाहे थोड़े से कम हो, थोड़े से कम हो, लेकिन हमको सब कुछ समझ में आ जाना चाहिए, सब कुछ समझ में आ जाना चाहिए। देखो क्या कह रहा है भैया आगे, आगे क्या कह रहा है कि घड़ी में ढाई बज रहे हैं। मुझे एक बात बताओ, घड़ी में ढाई कैसे बजता है? घड़ी में ढाई बजता है बारह यहां पर, छह यहां पर, तीन यहां पर, नौ यहां पर, दस, ग्यारह, एक, दो, चार, पांच, सात, आठ। जब मैं बात कर रहा हूंगा ढाई बजे की, ढाई बजे की, तो ढाई कैसे बजेंगे? घंटे की सुई होगी दो और तीन के बीच में और मिनट की सुई होगी छह पर। मिनट की सुई हो जाएगी छह पर। अब यह बताओ मिनट की सुई वास्तव में ढाई बजे कहां दिख रही है? मिनट की सुई वास्तव में ढाई बजे छह पर दिख रही है और छह नीचे की ओर है। इसका मतलब क्या मैं कह सकता हूं दक्षिण में दिख रही है? क्या मैं कह सकता हूं दक्षिण में दिख रही है? इसका मतलब मिनट की सुई वास्तव में तो दक्षिण में होगी ढाई बजे। इसका मतलब मिनट की सुई वास्तव में तो दक्षिण में होगी ढाई बजे, लेकिन वो कह रहा है मिनट की सुई उत्तर पश्चिम में है। उत्तर पश्चिम कहां है? उत्तर पश्चिम ये है, वास्तव में दक्षिण में होगी और वो कह रहा है उत्तर पश्चिम में है। इसका मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना पड़ेगा। कितने डिग्री घूमना पड़ेगा भाई? ऐसे घड़ी तो चलती है, ये 45 डिग्री, ये 90 डिग्री, 135 डिग्री, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 135 डिग्री घूमना पड़ा। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 135 डिग्री घूमना पड़ा। अब क्वेश्चन कह रहा है तो सवा चार बजे मिनट की सुई की दिशा क्या होगी? पहले यह बताओ सवा चार घड़ी में कैसे बजते हैं? सवा चार घड़ी में कैसे बजेंगे? जब घंटे की सुई चार से थोड़ी सी नीचे आ जाएगी और मिनट की सुई तीन पर आ जाएगी। तो यह बताओ मिनट की सुई सवा चार बजे किस डायरेक्शन बनेगी? सर पूर्व डायरेक्शन में बनेगी, क्योंकि ये वाला डायरेक्शन पूर्व ही तो है, ये वाला डायरेक्शन पूर्व ही तो है। अब यहां से हम भी इसे 135 डिग्री घुमा देंगे क्लॉकवाइज, आंसर आ जाएगा। तो यहां से देखो ये 45, ये 90, ये 135 और कहां पर आ गया? दक्षिण पश्चिम पर आ गया, दक्षिण पश्चिम पर आ गया। केवल वो लोग थम्स अप करना, केवल वो लोग थम्स अप करना जिन्होंने बिल्कुल सही किया है। दक्षिण पश्चिम पर आ गया, केवल वो लोग थम्स अप करना जिन्होंने इस सवाल का आंसर बिल्कुल सही किया है। दक्षिण पश्चिम, जल्दी से बताएंगे।
जल्दी से बताएंगे कितने लोगों का आंसर दक्षिण पश्चिम है। भाई सवा चार बजे, सवा चार बजे मिनट की सुई होगी पूर्व में, क्लॉकवाइज घुमा देंगे 135 तो 45 90 135 दक्षिण पश्चिम आंसर बनेगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया है, जिन्होंने बिल्कुल सही जवाब दिया है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जल्दी से इस प्रश्न का आंसर बताएंगे। एक घड़ी के डायल पर स्थित अंकों को कुछ इस प्रकार लिखा जाता है कि 9 के स्थान पर एम, 8 के स्थान पर एल और लिखा जाता है, जबकि परिवर्तन का यह क्रम आगे भी जारी रहता है। तो 10 के स्थान पर क्या आएगा, जल्दी से देखेंगे, जल्दी से देखेंगे। मैं आपको सवाल एक बार समझाई देता हूं कि सवाल एक बार क्या कहना चाह रहा है। मानकर चलो मेरे पास ये घड़ी है, मानकर चलो ये घड़ी है, यहां पर मैंने 12 लिखा, यहां पर मैंने 6 लिखा, यहां पर 3, यहां पर 9, ये 10 होता है, ये 11 है, यहां पर 1 2 4 5, ये 7 और ये 8 हो जाएगा। तो ये कह रहा है 9 के स्थान पर, 9 के स्थान पर एम आ गया, 9 के स्थान पर एम, तो ये 9 है तो यहां पर मैंने एम मान लिया। बोलो क्लियर है? आगे कह रहा है जबकि आगे कह रहा है 8 के स्थान पर एल आता है, तो यहां पर 8 की जगह एल आ जाएगा। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? यहां पर 8 की जगह एल, 9 की जगह एम आ गया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बच्चे सब लोगों का आंसर एन आ रहा है, सब लोगों का आंसर एन आ रहा है। बहुत शानदार, बहुत शानदार। जितने लोगों का आंसर एन है वो कमेंट बॉक्स में वो एक बार जब पोल में यस करेंगे, और जिनका एन के अलावा कुछ और है वो नो करेंगे। जल्दी बताओ भाई, लगाओ भाई कंप्यूटर महोदय पोल लगाओ यस नो का। जल्दी बताएंगे भाई, जिनका आंसर एन है वो यस करो, और जिनका आंसर एन के अलावा कुछ और है वो नो करो। जिनका आंसर एन है वो, जिनका आंसर एन है वो यस करेंगे, और जिनका आंसर एन के अलावा कुछ और है वो नो करेंगे। जल्दी से बताएंगे भाई, जल्दी से बताएंगे सभी लोग, एक बार जल्दी जल्दी बताएंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। 80% लोग कह रहे हैं कि सर एन आंसर आएगा। 80% लोग कह रहे हैं कि सर एन आंसर आएगा।
क्या मैं इस बात को देखकर खुश हो जाऊँ? अब मैं तुमको बताता हूँ कि एन आंसर गलत है। अब मैं तुमको बताता हूँ कि एन आंसर गलत है। अब तुमको लगा होगा सर कैसे गलत है, कमे एक बार इसे हटा दो सर। अब अब ध्यान से सुनो एन क्यों गलत हो गया। अब ध्यान से सुनो एन क्यों गलत हो गया। एन इसलिए गलत हो गया क्योंकि पता है तुमने क्या सोचा, तुमने सोचा ये 10 के स्थान पर पूछ रहा है, 8 पर एल आ गई फिर एम आ गई तो 10 पे एन लगा दो, ये आंसर हो जाएगा। लेकिन ये गलत है सर। ये गलत क्यों है ध्यान से समझो। इसने कहा था, इसने सबसे पहले ये कहा था, इसने कहा था कि 9 के स्थान पर एम आता है। तो ये बताओ सबसे पहले इसने 9 उठाया था, बोलो हां या ना। सबसे पहले इसने 9 उठाया था, उसके बाद इसके मुँह से शब्द निकले थे कि 8 के स्थान पर एल, यानी ये जब 9 से 8 की ओर आया तो इसे यों घूमकर आना पड़ा और यहाँ पर 8 दिखाई दिया, यानी 9 से 8 पर आया तो इसे नीचे की ओर आना पड़ा। अब एक बात ध्यान रखना, तुम लोगों ने सबसे बड़ी गलती की है, की है कि तुम लोग ऊपर की साइड चले गए हो। उसने 9 से 8 बोला है तो वो नीचे गिरा है। बच्चे बात समझ में आ रही है ना? वो 9 से नीचे गया है तभी तो उसने 8 बोला है। अगर वो नौ, वो अगर 8 से 9 जाता तो तुम भी ऊपर बढ़ते। अगर वो 8, अगर पहले वो ये वाली लाइन बोलता और बाद में ये वाली लाइन बोलता तो तुम भी 8 से 9 की ओर जाते। बात समझना, वो तो तुम भी 8 से 9 की ओर जाते, लेकिन उसने पहले 9 बोला है फिर 8 बोला है, तो तुम नीचे की साइड गए हो, और नीचे की साइड गए हैं तो क्रम होता है एंटी क्लॉकवाइज। कैसे घूमेंगे देखो ऐसे, तो ये एम, एम से पहले एल, एल से पहले ये के बनेगा, यानी हमको ये चलना है ऐसे। तुमने पता है जल्दबाजी में शॉर्टकट दिखाया और भाई साहब ज्यादा फुर्ती दिखा दी तो आंसर गलत हो गया। बात बताओ भाई समझ में आ रही है? एक बार जल्दी से बता दो क्या बात समझ में आ रही है? बहुत शानदार, और आप लोगों ने सवाल का आंसर गलत कर दिया था। बात बताओ क्या समझ में आ रही है? तो मैंने क्या बोला, एम एल के, के से पहले कौन? जे, जे से पहले आई, आई से पहले एच, एच से पहले जी, जी से पहले एफ, एफ से पहले ई, ई से पहले डी, डी से पहले कौन? डी से पहले सी, सी से पहले बी। और मेरे दोस्त मेरे साथी आंसर बी बनेगा, आंसर बी बनेगा। <laughs> बालक कह रहा हो फास्ट पढ़ाओ, अरे नालायक, 84% बालकन ने गलत आंसर कर दिया और वो कह रहा फास्ट पढ़ाओ। भाई कहाँ से आते हैं ये लोग? 84% लोगों ने गलत आंसर दिया, फास्ट कहाँ से पढ़ा दूँ? यूँ बताओ, 84% लोगों ने, अगर ये लोग सही आंसर देते तो मुझे क्या जरूरत थी। एक बार थम्स अप करके बता दो क्या ये सवाल एकदम सुपर से बहुत ऊपर दिखाई दिया या नहीं। ध्यान से देखो।
क्या यह सवाल सुपर लगा आपको? जल्दी से बताओ, क्या सवाल एकदम समझ में आया है? बहुत शानदार। तो आंसर इस सवाल का बी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ऐसा ही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको जब मैं बोलूँगा तो आपको ऐसा ही क्वेश्चन करना है। जल्दी से मुझे इस प्रश्न का आंसर बताओ, जल्दी से इस प्रश्न का आंसर बताओ क्या हो सकता है। जल्दी से मुझे इस प्रश्न का आंसर बताएँगे। एक घड़ी के डायल पर पहले घड़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर बारह, यहाँ पर छह, तीन, नौ, यहाँ दस, ग्यारह। देखते रहना कि उसने पहले कौन सा शब्द बोला, फिर कौन सा शब्द बोला, ठीक उसी डायरेक्शन में घूमना, ध्यान रखना। कैसे ध्यान से देखो, पहले बोला नौ के स्थान पर डी, तो नौ के स्थान पर डी लिख दिया। आगे कह रहा है दस के स्थान पर ई, कहने का मतलब इस बार तो वो नौ से दस की ओर गया है तो ऊपर की ओर गया है। बात यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। कह रहा है जबकि परिवर्तन का यह क्रम आगे जारी रहता है तो आठ के स्थान पर क्या आएगा? आठ के स्थान पर आठ यही तो है। ये बताओ क्या जल्दबाजी में देख फिर सी आंसर दे रहे हैं, फिर सी आंसर दे रहे हैं, फिर गलत करोगे, फिर गलत करोगे, सी आंसर नहीं होगा। ये मत करे करो। ये बताओ नौ से दस पर गया है तो ऊपर से घूम के आओ बेटा, ऊपर से घूम के आओ, जल्दबाजी में सी मत करो। तो ये क्या बनेगा? डी ई, ये एफ जी एच आई जे, एक रह गई क्या? दोबारा देखो, तो ये बनी D E F G H I J K L M N O. Answer आया ओ, आंसर ओ हो जाएगा इस सवाल का। हमको घूमने का क्रम पता होना चाहिए कि हमको किस डायरेक्शन में घूमना है। हमको घूमने का क्रम पता होना चाहिए कि हमको किस डायरेक्शन में घूमना है। बात यहाँ तक एकदम क्लियर हो तो अगले प्रश्न पर चलते हैं। बात यहाँ तक एकदम क्लियर हो तो हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। ध्यान से देखेंगे अगला प्रश्न क्या है, बताओ भाई जल्दी से आंसर। एक व्यक्ति एक एक कार्य को सुबह दस बजे करता है, एक कार्य को सुबह दस बजे करता है, बी कार्य को दस चालीस पर करता है, सी कार्य को साढ़े ग्यारह बजे करता है, डी कार्य को साढ़े बारह बजे करता है। तो बताओ, अच्छा ई कार्य को एक चालीस पर करता है, तो बताइए इस प्रकार एफ कार्य को वह व्यक्ति कितने बजे करेगा? एफ कार्य को वह व्यक्ति कितने बजे करेगा, जल्दी से बताओ। आनंद कुमार क्या डाउट है बेटा? आनंद कुमार जो भी डाउट है पूछ लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो भाई, तो यह बताओ ए कार्य कितने बजे होता है? ए कार्य होता है सुबह दस बजे। बी कार्य कितने बजे? बी कार्य होता है दस बजकर चालीस मिनट पर। सी कार्य सी कार्य होता है ग्यारह बजकर तीस मिनट पर। डी कार्य डी कार्य कितने बजे होता है? डी कार्य होता है साढ़े बारह बजे। और ई कार्य ई कार्य होता है, ई कार्य होता है एक बजकर चालीस मिनट पर। तो इसने पूछा है एफ कार्य कितने बजे होगा? एफ कार्य कितने बजे होगा? ध्यान से देखो, कोई ना कोई सीरीज जरूर तैयार हो रही होगी। बहुत शानदार सवाल है, एकदम शानदार सवाल है। दस से दस चालीस का अंतर चालीस मिनट का है कि नहीं है? दस से चालीस मिनट, दस चालीस का अंतर चालीस मिनट का है। दस चालीस से साढ़े ग्यारह का अंतर कितना है? दस चालीस से ग्यारह का मतलब बीस मिनट और तीस मिनट और, तो बीस और तीस पचास, पचास मिनट का अंतर है। उसके बाद साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह में साठ मिनट का अंतर, अर्थात एक घंटे का अंतर है। साढ़े बारह से एक चालीस का अंतर देखो तो भाई साहब तीस और चालीस सत्तर मिनट का अंतर है। अब मुझे एक बात बताओ, पहले चालीस का अंतर था, फिर पचास का अंतर था, फिर साठ का, फिर सत्तर का, अब अंतर कितने का बनेगा? अस्सी का अंतर बनेगा। बोलेंगे हां या ना? कितने का अंतर बनेगा? अस्सी का अंतर बनेगा। और एक बजकर चालीस मिनट में, एक बजकर चालीस मिनट में अस्सी मिनट जोड़ दी जाएंगी। तो पहले एक काम करो, पहले साठ मिनट जोड़ो। जब एक चालीस में साठ मिनट जोड़ी तो ये डायरेक्ट दो चालीस हो गया। तुमको अस्सी जोड़ना था, लेकिन अभी तुमने साठ जोड़ा है तो बीस और जोड़ दो, तो चालीस में बीस जोड़े तो साठ, यानी कितने बज गए? तीन बज गए। और यही सवाल का आंसर है। कितने बजे काम करेगा? तीन बजे काम नंबर एफ को कर रहा होगा। एकदम सॉलिड सवाल था, बात समझ में आ गई होगी। बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। तीन बजे वो काम कर रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये रहा सर आज की क्लास का अगला सवाल। एक व्यक्ति अपने घर से ऑफिस के लिए सुबह आठ और नौ बजे के बीच घर से निकला। एक व्यक्ति अपने घर से ऑफिस के लिए सुबह आठ और नौ बजे के बीच घर से निकला, जबकि शाम को पांच और छह बजे के बीच वापस आया। कह रहा है उसने आकर देखा कि सुबह की तुलना में घड़ी की दोनों सुइयों ने अपना स्थान बदल लिया है। तो बताइए, इसके अंतर्गत दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। पहला, वह कितने बजे घर से निकला था? दूसरा, दूसरा, वह कितने बजे घर वापस आया। दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, दो क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं। बहुत शानदार सवाल है, सुपर से बहुत ऊपर है। जल्दी से देखेंगे, एक नया सवाल आपको यह दिखाई दिया होगा, एकदम नया सवाल। कैसे सवाल का आंसर करना किया जा सकता है, देखो। सबसे पहले सबसे पहले यह बताओ कि व्यक्ति गया कितने बजे। तो गया था गया था आठ और नौ के बीच में। क्लियर है? गया था आठ और नौ के बीच में। यह क्वेश्चन हमेशा ध्यान रखना, यह क्वेश्चन हमेशा ध्यान रखना। यह क्वेश्चन उस पर आधारित होता है कि जब सुबह को कोई व्यक्ति जाता है और शाम को आता है और वो आकर देखता है कि घड़ी की दोनों सुइयों ने आपस में अपना स्थान बदल लिया है, तो यह क्वेश्चन उसी पर आधारित होता है, उसी पर आधारित। सुबह मतलब इसका मतलब होता है कि दोनों सुइयों के बदलने का मतलब है जहां पर घंटे वाली सुई थी वहां पर मिनट वाली सुई दिखाई दे रही है, और जहां पर मिनट वाली सुई थी वहां पर घंटे वाली सुई दिखाई दे रही है। क्लियर है? अब देखो, तो गया था आठ और नौ के बीच में, और आया कब? और आया था पांच और छह के बीच में, पांच और छह के बीच में। मैं इसकी डायरेक्ट ट्रिक बता रहा हूं, देखो हमेशा ध्यान रखना, अगर आपसे जो भी पूछे, या तो आपसे यह पूछे गया कब, या आपसे यह पूछे आया कब, हमेशा एक वैल्यू होती है गुणा साठ बटे तेरह। हमेशा ध्यान रखना, एक वैल्यू होती है गुणा साठ बटे तेरह। ये ट्रिक है इसकी, लिख लेना कॉपी में छापकर। जब भी दोनों सुइयों के स्थान बदलने पर आधारित सवाल पूछे तो हम लिखते हैं गुणा साठ बटे तेरह, और गुणा से पहले जो हम वैल्यू लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, ध्यान से देखो। जैसे पहला सवाल है वह कितने बजे घर से निकला, तो ये बताओ आठ और नौ के बीच में कुछ समय हो रहा था, कुछ समय आठ और नौ के बीच में हो रहा था। क्या इसका मतलब मैं यह बोल सकता हूं कि आठ बजकर कुछ मिनट हो रही होंगी? कितने बजकर? आठ बजकर, नौ नहीं बजे थे, क्योंकि आठ और नौ के बीच में निकला था, अर्थात आठ बजकर कुछ मिनट हो रही थी। तो इसका मतलब हुआ कि आठ बजे के आठ बजकर कुछ मिनट थी। यहां पर गुणा से पहले बच्चे आठ नहीं लिखना, आठ नहीं लिखना। गुणा हमेशा ऐसे केस में क्रॉस, मतलब क्रॉस में होती है, गुणा हमेशा ऐसे केस में क्रॉस में होती है। तो यहां पर आठ के क्रॉस में कौन है? छह। गुणा ध्यान रखना, गुणा हमेशा क्रॉस में होती है। तो यहां पर, यहां पर आठ के सामने छह की गुणा होगी, तो यहां छह लिख देंगे। साठ में छह की गुणा करी तो तीन सौ साठ, और जब मैं तीन सौ साठ में तेरह से भाग दूंगा, तीन सौ साठ में तेरह से भाग दूंगा तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस, दस बचे उतारी जीरो, ये आया तेरह सत्ते इक्यानवे और शेष बच गया नौ। इसका मतलब सत्ताईस सही नौ बटे तेरह। लिख लेंगे एक बार, फिर उसके बाद मैं इसे हटा दूंगा। इसका मतलब, इसका मतलब यह हुआ, सत्ताईस सही नौ बटे तेरह। तो कितने बजे घर से निकला था? आंसर आएगा आठ बजकर सत्ताईस सही नौ बटे तेरह मिनट पर निकला था। आठ बजकर सत्ताईस सही नौ बटे तेरह मिनट पर निकला था। और यदि हमसे यह पूछे कितने बजे घर वापस आया, यदि हमसे यह पूछे कितने बजे घर वापस आया, तो मैं क्या करूंगा? वापस आने में इसे हटा रहा हूं भाई, एक मिनट जगह कम है, थोड़ा सा इसे देख लेना। मैं यहां पर अब अगर यह निकालना चाहूं कितने बजे घर वापस आया, तो फिर से वही वाली बात है, गया था कब? गया था आठ और नौ के बीच में, आया कब था? पांच और छह के बीच में। तो कह रहा है कब वापस आया, गुणा किसकी करेंगे? साठ बटे तेरह की। यह बताओ आया कब होगा? निश्चित रूप से जो समय हो रहा होगा वो समय हो रहा होगा पांच और छह के बीच में। तो मैं क्या बोलूंगा, पांच के सामने क्रॉस में कौन है? नौ, यहां गुणा हो जाएगी नौ की। ये नौ छिक्के पांच सौ चालीस, पांच सौ चालीस में तेरह से भाग दे देंगे तो तेरह चौका बावन, मेरे पास दो बचा उतारी जीरो, तेरह एकम तेरह, ये कितना आ गया? इकतालीस सही सात बटे तेरह, इकतालीस सही सात बटे तेरह है। बाकी ये बात आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई होगी। ठीक है भाई दोस्तों, बाकी मुलाकात अगली क्लास में करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। कमेंट बॉक्स में, अच्छा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपको क्लास कैसी लगी। बाकी मुलाकात आपसे कल शाम एक नए टॉपिक के साथ करेंगे छह बजे। तब तक के लिए bye bye, okay, love you भाई सबके लिए।